Hello everyone, welcome to our YouTube channel audioverse. The immortal warrior chapter 301 to 310। Dhanush जब वहां गया तो बाथरूम का दरवाजा बगल के कोने में था। साइपन की उनकी यात्रा ने उन्हें थका दिया था, इसलिए उन्हें वास्तव में आराम से स्नान करने की आवश्यकता थी। हालांकि जैसे ही वह बाथरूम में दाखिल हुआ, वह थोड़ा हैरान हुआ क्योंकि उसकी आंखों में एक अजीब सा दिखाई दिया। बाथरूम के अंदर नौकरानी की पोशाक पहने और लगभग एक जैसी चेहरे की विशेषताओं वाली दो खूबसूरत लड़कियां थीं, स्पष्ट रूप से जुड़वा। आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? धनुष हैरान था। नमस्ते महोदय, हम आपको नहलाने जा रहे हैं, सुंदर जुड़वा बहनें मुस्कुराईं और एक स्वर में बोली। अजीब और शर्मिंदा धनुष ने अपना हाथ हिलाया, कोई जरूरत नहीं है, मैं खुद नहा लूंगा। मुझे तुम्हारी सेवा की आवश्यकता नहीं है, इसलिए तुम दोनों बाहर जा सकते हो। लड़कियों में से एक मंद मंद मुस्कुराई, सर, हम यहाँ आपको नहलाने और कपड़े पहनाने आए हैं। यदि आप हमारी सेवा से इनकार करते हैं तो हमारा प्रबंधक सोचेगा कि हम अपना काम अच्छी तरह से नहीं कर रहे हैं और हमें दंडित करेंगे, क्योंकि वह सोचेंगे कि मेहमान संतुष्ट नहीं हैं। चिंता मत करो, मैं तुम्हारे मैनेजर को फोन करता हूं, कृपया बाहर जाओ, धनुष ने कहा। जुड़वा बहनों ने एक दूसरे की ओर देखा, फिर दोनों ने सिर हिलाया और बाथरूम से जाने के लिए मुड़ गईं। उन्हें जाते देख धनुष को राहत मिली। हालांकि उन्हें विदेशी जगहों पर थ्रीसम करने में कोई आपत्ति नहीं थी, लेकिन फिलहाल उनके पास ऐसा कुछ नहीं था। सात देवियों के नृत्य ने उनकी रुचि को जगाया और वह यह जानने के लिए उत्सुक थे कि यह वास्तव में क्या है। कपड़े उतारकर वह नहाने में आराम करने लगा। इसके बाद उन्होंने पहले से तैयार नाइट गाउन पहन लिया और बाहर हॉल में चले गए। लेकिन फिर वह रुक गया और अचंभे में पड़ गया। हॉल के अंदर पतली रंग बिरंगी मलमल में सात लड़कियां खड़ी थीं। उनमें से हर एक लाकरेमेडे लाकरे में बेले थी, जिसमें उनके हर एक हाव भाव से स्त्रैण आकर्षण झलक रहा था। ठीक इसी समय वे वहां दीवार के पास खड़े थे, चुपचाप प्रतीक्षा कर रहे थे। जिस चीज ने धनुष को उखड़वाया वह यह था कि वह स्पष्ट रूप से देख सकता था कि इन सात लड़कियों ने अलग अलग रंगों के मलमल की एक पतली परत पहनी थी, लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, नील और बैंगनी सात रंग। हालांकि उनकी पतली मलमल के पीछे कोई दूसरा आवरण नहीं था। अपनी पैनी और पैनी आंखों से धनुष इन सात लड़कियों के रहस्यमय और गहन क्षेत्रों को स्पष्ट रूप से देख सकता था। नमस्ते महोदय, सातों लड़कियों के मुंह से फर्राटेदार अंग्रेजी के शब्द निकले। कुछ ही देर बाद एक सुगंधित हवा का आगमन हुआ और सातों कन्याएं धनुष की ओर आ गईं। वे ओरियोल, अबाबील और तितलियों की तरह थे, जैसे कि मंत्रमुग्ध युवा लड़कियों की इस टोली ने धनुष की बाह पकड़ ली, जबकि अन्य ने धीरे से उसकी पीठ को सोफे की ओर धकेल दिया। क्या आप पहले आराम करना चाहेंगे और हमें नाचते हुए देखना चाहेंगे या सीधे मुद्दे पर जाना चाहेंगे? सफेद मलमल में एक सुंदर पूर्वी लुक वाली लड़की ने धनुष से प्रसन्नतापूर्वक पूछा। खांसी खांसी। कुछ देर सूखी खांसी के बाद धनुष ने कहा, चलो शुरू करते हैं।
सफ़ेद मलमल में लड़की मंदमंद मुस्कुराई, जैसे ही वह किनारे की ओर चली, उसने रिमोट कंट्रोल उठाया और उस पर एक बटन दबाया। इसके तुरंत बाद सोफा धनुष अपने आप अलग हो गया क्योंकि दीवार विभाजित होकर मलमल के पर्दे और रेशम जैसी स्टील की रस्सियों से खुल गई। सोफा खुद लगातार बदलता रहा और जल्द ही दस लोगों को समायोजित करने के लिए काफ़ी बड़ा बिस्तर बन गया। यह इस नजारे से चौंक गए और इस तथ्य के बावजूद कि वह अनुभवी और ज्ञानी थे, फिर भी धनुष ने अभी ऐसे दृश्य की उम्मीद नहीं की थी। केवल आधे मिनट के भीतर कमरे की सूरत पूरी तरह से बदल गई। फिर से जोड़े गए बिस्तर को छोड़कर यहाँ तक कि चादर और बिस्तर भी स्वचालित रूप से बदल दिए गए थे और बड़े करीने से बिस्तर पर रख दिए गए थे। पतले मलमल के पर्दे में इंद्रधनुष के सात रंग थे, जो धनुष के बिस्तर के अंत में बैठने की स्थिति से बंधे थे। उसके सामने सफ़ेद धुंध के पर्दे से ढका एक बड़ा बिस्तर भी था, जो इस समय सभी सात लड़कियों के साथ बड़े बिस्तर पर लिटाए जा रहे थे। हॉल के दोनों किनारों पर एक धातु का सिंक पानी की धारा के रूप में उठा और फिर उसमें से छिड़काव किया। चूँकि कमरे में प्रकाश मंद हो गया था और बहुरूपदर्शक रोशनी से बदल दिया गया था, तब कमरे को सपनों के दृश्यों से सजाया गया था। वह है। धनुष की दृष्टि हर जगह तैरती बहुरंगी रोशनी और छाया पर टिकी थी। वे प्रकाश प्रक्षेपण क्रिया में बिस्तर पर पुरुषों और महिलाओं के बीच सभी लड़ाई मुद्राएँ थीं। डिंग। एक झंझनाहट सुनाई दी, जिसके बाद मधुर संगीत की गूंज सुनाई दी। सात लड़कियों के विपरीत दिशा में पतले पर्दे हिलने लगे क्योंकि उनके कोमल और कोमल शरीर लगातार मुद्रा बदलते रहते थे और बेहद आकर्षक चित्र बनते थे। श्री टैंग, मैं पहली देवी स्कारलेट बेबी हूँ जिसे आपके प्यार की ज़रूरत है। जैसे ही मधुर संगीत समाप्त हुआ, लाल मलमल में वह लड़की विपरीत पतले पर्दे से नंगे पांव बाहर निकली और कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ी। उसकी पतली सफ़ेद उंगलियों ने धीरे से उसके सीने पर पतली डोरी खोल दी। तुरंत उसकी गर्वित जुड़वां चोटियों और आकर्षक हंसली के साथ उसकी गोरा छाती धनुष के सामने प्रस्तुत की गई। यहाँ तक कि निचला हिस्सा भी। भौहों को गहराई से सिकोड़ते हुए धनुष जितना अधिक देखता, उतना ही अजीब महसूस करता। जैसे ही लड़की के टॉपलेस स्तन दिखाई दिए, उसने अंदर आह भरी, क्योंकि अंत में वह समझ गया था कि वास्तव में सात देवियों का नृत्य क्या था। शू। उसका फिगर चमक उठा और तुरंत लड़की के सामने प्रकट हो गया। पतली लाल मलमल पर खुला लाल धागा लेकर उसे फिर से बाँध दिया। उसने फिर अपना सिर हिलाया और कहा, चलो आज यहीं रुकते हैं। मुझे अचानक याद आया कि मेरे पास अभी भी बहुत कुछ करना बाकी है, इसलिए मुझे अब जाना होगा। लाल मलमल की यह लड़की दंग रह गई जब उसकी निश्चल आँखें धनुष को बिना पलक झपकाए देख रही थीं। इस बात से अनभिज्ञ कि उसे जाने की इतनी जल्दी क्यों थी। पतले पर्दे से अन्य छह लड़कियाँ भी एक के बाद एक दिखाई दी। धनुष को हैरान भाव से देख रही थीं। यह भी पता नहीं था कि धनुष को इतनी जल्दी क्यों जाना चाहिए क्योंकि कार्यक्रम अभी शुरू ही हुआ था। क्या वह अचानक महसूस कर सकता था कि वह उस पहलू में अच्छा नहीं था? हालाँकि उन्हें यथासंभव सभी मेहमानों के अनुरोधों को पूरा करने और मेहमानों को भगवान के रूप में मानने के लिए प्रशिक्षित किया गया था। इसलिए उन्होंने अपने सामने के कपड़े के तार खोल दिए और धनुष के सामने नग्न होकर खड़े हो गए। धनुष बुरी तरह भौंचक्का हो गया और गुर्राया, तुम सब वापस बिस्तर पर जाओ। उलझन में सफ़ेद मलमल में लड़की ने पूछा, सर, क्या ऐसा हो सकता है कि हमारी सेवाएँ आपकी संतुष्टि के अनुरूप नहीं थीं, या यह इसलिए है क्योंकि आप हमारे दिखावे से संतुष्ट नहीं हैं?
धनुष ने अपना सिर हिलाया, इसका तुमसे कोई लेना देना नहीं है। इस सात देवियों के नृत्य का आनंद लेने के लिए यहाँ आने से पहले मुझे नहीं पता था कि क्या कार्यक्रम है। आपके दिखावे को देखने के बाद ही मैंने आखिरकार इसका पता लगाया। मुझे ऐसी सेवा की आवश्यकता नहीं है। इतना कहने के बाद धनुष बाथरूम में घुस गया और अपने कपड़े वापस पहन लिए, सात लड़कियों की अजीब निगाहों के नीचे हॉल से बाहर निकल गया। बाहर गलियारे में रेवल की शालीन मुद्रा दीवार से दूर चली गई क्योंकि उसकी पतली उंगलियों ने सिगरेट को जकड़ लिया। उसकी अभिव्यक्ति कुछ हद तक स्पष्ट रूप से कठिन थी क्योंकि यह थोड़ी ढीली थी। हालाँकि जब विपरीत कमरे का दरवाज़ा खोला गया और धनुष अंदर से बाहर आया तो उसकी अभिव्यक्ति सुस्त लग रही थी क्योंकि उसने जल्दी से सिगरेट निकाली और धनुष को हैरान भाव से देखा। आमतौर पर उसे यहाँ धूम्रपान नहीं करना चाहिए था, क्योंकि कुछ मेहमानों को सिगरेट के धुएँ की गंध पसंद नहीं थी। लेकिन उसने आराम किया क्योंकि उसे लगा कि धनुष बाहर नहीं आएगा और इस समय सात देवियों के नृत्य का आनंद लेने के बीच में था। श्री तांग तुम। धनुष ने उसे रोकने के लिए अपना हाथ हिलाया और कहा, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि यह सात देवी नृत्य कार्यक्रम किस प्रकार का है? इस कार्यक्रम की प्रकृति? रेवल ने एक पल के लिए सोचा और फिर जवाब दिया, हम आपको सबसे अच्छी सेवा प्रदान करते हैं और आपकी किसी भी जरूरत को पूरा करने के लिए सबसे अच्छी लड़कियाँ प्रदान करते हैं। हालाँकि कोई भी अतिथि जो सात देवियों के नृत्य को चुनने का साहस करता है, उसे भी बिस्तर में बहुत शक्तिशाली होना चाहिए। वह न केवल खुद को संतुष्ट कर सकता है, बल्कि इन सात लड़कियों को भी संतुष्ट करने में सक्षम होना चाहिए। हमारे यहाँ भी विशेष नियम हैं। यदि अतिथि सभी सात लड़कियों को संतुष्ट कर सकता है तो हम केवल पहले से निर्धारित शुल्क ही लेंगे। परंतु यदि अतिथि केवल एक ही लड़की को संतुष्ट कर सके तो उसे छह गुना दाम देना पड़ेगा, दो संतुष्ट लड़कियों के लिए पाँच बार, और इसी तरह। लेकिन अगर मेहमान एक लड़की को भी संतुष्ट करने में असमर्थ है तो उसे सात गुना कीमत चुकानी होगी। रेवल को जीभ से बंधी और गूँगी अभिव्यक्ति के साथ देखते हुए धनुष आखिरकार समझ गया कि फैटी ओल्डली ने यह सुनकर अजीब अभिव्यक्ति क्यों दिखाई कि उसने सेवन गॉडेस डांस प्रोग्राम को चुना। उन्होंने मज़बूत होने की विशेष आवश्यकता के बारे में जो कुछ कहा, उसका अर्थ भी अंततः उन्हें समझ में आया। वह धत तेरे की कमीने। चुपके से अंदर कोसते हुए धनुष ने फिर रेवल की ओर देखा और हल्के से कहा, मुझे क्षमा करें। मुझे नहीं पता था कि सात देवी नृत्य पहले इस तरह का कार्यक्रम था। मैंने इसे चुना क्योंकि मुझे लगा कि यह सिर्फ़ एक साधारण नृत्य था। लेकिन अब मैं इसे जारी नहीं रखूँगा। जैस्मीन को बुलाओ और उसे बताओ कि मैं एक आकस्मिक आदमी नहीं हूँ जो किसी भी तरह की महिला के लिए जाऊँगा। यह रेवल अवाक रह गया। उसने सपने में भी नहीं सोचा था कि धनुष सच में उससे ऐसा कहेगा। धनुष को पीछे जाते देख उसने अपना मुँह तो खोला पर समझ नहीं पा रही थी कि क्या कहे। यदि वह केवल एक साधारण अतिथि होता तो वह उसे इतनी आसानी से कभी जाने नहीं देती। उसने कार्यक्रम चुना था और भले ही वह नहीं खेलता था, उसे सात लड़कियों को संतुष्ट करने में विफल रहने के कारण लागत का सात गुना भुगतान करना था। लेकिन धनुष कोई साधारण मेहमान नहीं थे। उसे भुगतान करने से छूट दी गई थी।
रेवल के हाव भाव कई बार बदले, इससे पहले कि उसने जल्दी से अपना मोबाइल लिया और जैस्मीन का सेल नंबर डायल किया। उपाध्यक्ष जैस्मीन श्री तांग ने कहा कि वह पहले सेवेन गॉडेस डांस की सामग्री को नहीं जानते थे, इसलिए उन्होंने यह पता लगाने के लिए कार्यक्रम को चुना कि यह क्या है। लेकिन अब वह इसके बारे में जानने के बाद चला गया। वह नहीं खेला। हाँ, वो अभी गया। अच्छा ऐसा है। जैसे ही धनुष पहली मंजिल पर आया, अचानक उसकी नज़र एक विदेशी व्यक्ति पर पड़ी, जो दो आकर्षक लड़कियों को गले लगा रहा था और सामने के दरवाजे से प्रवेश कर रहा था। वह उस तरह का आदमी नहीं था जो किसी महिला से मिलने गया और फिर बिना कुछ किए चला गया, और न ही वह ऐसी महिलाओं को पसंद करता था जो दूसरों द्वारा इस्तेमाल की गई हों। इसलिए उसने केवल विदेशी व्यक्ति को उदासीनता से देखा और दरवाजे पर चला गया। श्रीतांग धनुष के सामने रुकी, कार का दरवाज़ा खोला और धनुष का रास्ता रोक दिया। आपको अभी अंदर किसी का फोन आया है, है ना? मुझे सेवन गॉडेस डांस कार्यक्रम पसंद नहीं है, इसलिए मैं वापस जा रहा हूँ। चमेली हल्के से हँसी, आप हमारे वीआईपी हैं, मिस्टर टैंग। इसलिए हम आपके किसी भी फैसले का सम्मान करेंगे और आपको संतुष्ट करने की पूरी कोशिश करेंगे। चूँकि आप खेलना नहीं चाहते हैं, कृपया मुझे आपको वापस ले जाने दें। धनुष ने रोडस्टर पर नजर डाली और सिर हिलाया, कार के चारों ओर चक्कर लगाया और फिर आगे की सीट पर बैठ गए। फिर उन्होंने जैस्मीन की तरफ देखा और हल्के से कहा, आपके इस रिजॉर्ट में कैसिनो भी है और इस जगह भी। क्या आप स्थानीय प्राधिकरण के निरीक्षण से डरते नहीं हैं? धनुष को एक अजीब अभिव्यक्ति के साथ देखकर जैस्मीन हल्के से हँसी, मी तांग आप नहीं जानते, लेकिन स्थानीय सरकार में वास्तविक शक्ति रखने वाले बिगविक के पास रिसोर्ट में शेयर भी हैं, जिससे वह सालाना बहुत अधिक लाभांश प्राप्त कर सकते हैं। तो यह कैसा है? अंदर सिर हिलाते और चुपके से आह भरते हुए धनुष ने खुद उस स्थिति के बारे में कुछ भी कहने का मन नहीं किया, जहाँ ऐसे अधिकारियों ने मामलों पर सुरक्षा छाता रखा था। आखिरकार यह परिघटना इतनी व्यापक थी कि विदेशों के बारे में बात करना तो दूर, घरेलू स्तर पर भी यह एक सामान्य मुद्दा था। धनुष के सामने खड़ा कर दिया गया था। ठीक है, शुभ रात्रि, मिस्टर टैंग, चमेली ने मुस्कुराते हुए कहा। जवाब में उसे सिर हिलाते हुए धनुष आँगन के प्रवेश द्वार में प्रवेश करने ही वाला था कि अचानक उसे कुछ याद आया। सुश्री चमेली, आपको समुद्र के मौसम संबंधी समाचारों पर ध्यान देना चाहिए, है ना? क्या कल समुद्र में तूफान आएगा? जैस्मीन ने कहा, आज रात के समुद्री मौसम संबंधी पूर्वानुमान ने बताया कि कल समुद्र में मौसम शांत रहेगा। फिर भी मुझे लगता है कि समुद्र में तेजी से जलवायु परिवर्तन के कारण यह रिपोर्ट अविश्वसनीय है। शायद मौसम फिलहाल शांत है, लेकिन फिर थोड़ी देर बाद एक बड़ा तूफान आ सकता है। क्या आप कह रहे हैं कि समुद्र की जलवायु मनमौजी है? धनुष से पूछा। चमेली ने सिर हिलाया, यही मेरा मतलब है। एक पल के लिए सोचते हुए धनुष ने फिर गहरे स्वर में कहा, चूँकि समुद्र की जलवायु मनमौजी है, इसलिए मुझे यहाँ अधिक समय तक रहने की आवश्यकता नहीं है।
कृपया टॉम को बताएँ कि हम कल जल्दी निकलेंगे। साथ ही हम व्यवसाय की देखभाल करने के बाद यहाँ रहेंगे। उसकी नकल करें, जैस्मीन ने सिर हिलाया। अगली सुबह धनुष और मो ब्रदर्स ने लाओबे रिजॉर्ट को किसी ऐसे व्यक्ति के साथ छोड़ दिया जिसे टॉम रेगी ने उन्हें रेड सैंड बे तक ले जाने के लिए भेजा था। जब तक वे वहाँ पहुँचे, तब तक एक अस्थायी डेक पहले ही बन चुका था, जो समुद्र के पानी से दर्जनों मीटर की दूरी तक फैला हुआ था, जिसमें शानदार क्रूज लाइनर था। वहाँ टॉम रेगी लंबे समय से पहुँचे थे और धनुष का इंतज़ार कर रहे थे। उनके आगमन की गणना करते हुए वह हंसा और बोला, सब कुछ व्यवस्थित हो चुका है। मैंने लोगों को समुद्र में दर्जनों मील तक जाने के लिए भेजा है और सब कुछ सामान्य है। इसके अलावा चालक दल, भोजन और पेय जो आपको अपने रास्ते में चाहिए, सभी को जहाज़ पर तैयार कर लिया गया है, जो एक सप्ताह की नौकायन के लिए पर्याप्त है। धन्यवाद, धनुष मुस्कुराया। आपका स्वागत है, टॉम रेगी मुस्कुराया और तीनों के साथ जहाज़ पर चढ़ने लगा। जैसे ही वे वहाँ पहुँचे, धनुष ने अचानक पूछा, टॉम, अगर मैं इसे खरीदना चाहूँ तो आप मुझे यह क्रूजर कितने में बेचेंगे? एक पल के लिए अचंभित और अनिच्छुक दिखाई देते हुए टॉम रेगी ने कुछ सेकंड के मौन के बाद धीरे से कहा, मैंने इस क्रूजर को विदेश से मंगवाया था और जहाज़ डिजाइनर दुनिया में सबसे अच्छा है। खरीद की कुल लागत 160 मिलियन अमरीकी डॉलर थी। धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा, इसे मुझे 200 मिलियन अमरीकी डॉलर में बेच दो। जैसे ही टॉम रेगी का चेहरा टिमटिमाया, उसने बगल में मूक मो अवेन को देखा, थोड़ी देर के लिए अपने दांतों को कुतर दिया और फिर अंत में कहा, यदि ऐसा है तो यह तुम्हारा है। तो कृपया बिक्री के कागजात तैयार करें। जब हम वापस आएँगे और अनुबंध पर हस्ताक्षर करेंगे, तब मैं आपको भुगतान करूँगा, धनुष ने मुस्कराते हुए कहा। कोई बात नहीं, निर्णय लिया गया। टॉम रेगी ने तुरंत खुशी से अनुपालन किया। हालाँकि धनुष द्वारा दी गई कीमत काफ़ी अधिक थी, फिर भी उसने नुकसान उठाया था। आखिरकार धनुष ने कल रात अपने कैसीनो में एक बिलियन जीते। पैसा आरएमबी में था, फिर भी यह लगभग 100 मिलियन अमरीकी डॉलर था। दूसरे शब्दों में, धनुष ने अपना क्रूजर खरीदने के लिए केवल करोड़ों अमरीकी डॉलर खर्च किए। टॉम रेगी के उतरने के बाद जहाज़ फिर रवाना हुआ। नीला आकाश और गहरा नीला समुद्र एक दूसरे के साथ गूंज रहा था क्योंकि यह दूर तक फैला हुआ था जहाँ तक आँखें देख सकती थीं। जहाज़ के सामने के डेक पर धनुष खड़ा था, हवा और सीस्केप की लहरों के साथ साथ अंदर एक बेहोशी की उम्मीद के साथ। वह नौ ड्रैगन द्वीप पर पहुँचने के लिए उत्सुक थे। अब तक द्वीप अभी भी विक्रेता के प्रबंधन के अधीन था। हालाँकि एक महीने से अधिक समय पहले खबर आई थी कि दूसरा पक्ष लोगों को वहाँ ले जाने के लिए तैयार था, जबकि यह उसका मुद्दा था कि वह द्वीप कब प्राप्त करेगा। इससे पहले धनुष के पास खाली समय नहीं था। इस प्रकार अब द्वीप का प्रबंधन करने वाला कोई नहीं होना चाहिए। नौ ड्रैगन द्वीप समुद्र में एक बहुत ही खास स्थान पर स्थित है, जहाँ कुछ ही लोग आसपास रहने वाले हैं। तो मुझे लगता है कि अब वहाँ कोई नहीं है।
वहाँ तक सोचने पर धनुष मंद मंद मुस्कुराया। भले ही वर्तमान में द्वीप में कोई न हो, भले ही कोई हो, उसे उन्हें वहाँ से भगा देना चाहिए। वह द्वीप का स्वामी था और उसकी अनुमति के बिना किसी को भी वहाँ जाने की अनुमति नहीं थी। रोब जमाना। आपके लिए एक कॉल। उसके पीछे मो अवेन पहुँचे और उसे एक सैटेलाइट फ़ोन दिया। धनुष के लेने के बाद वह फिर गहरे स्वर में बोला, धनुष बोल रहा है। गुस्से संबंधित एक आवाज़ फिर सियाओसुए ने फ़ोन से संप्रेषित किया, ग्रैंडमास्टर, क्या आप नौ ड्रैगन द्वीप के रास्ते पर हैं? मैंने तुम्हें परेशान नहीं किया, क्या मैंने? सुनवाई गु सियाओसुए की आवाज़ धनुष ने तुरंत एक मुस्कान दी और कहा, ठीक है। जहाज़ अभी रवाना हुआ है। क्या कोई बात है? हाँ, ग्रैंड मास्टर। तियान ली हाओ लेई और अन्य दो वापस आ गए हैं और एल्डर जी को आपकी आज्ञा के बारे में बताया है। साथ ही वे वापस आए और कुल 28 बिलियन लाए। क्या आप चाहते हैं कि मैं आपके खाते में पैसे ट्रांसफ़र कर दूँ या मुझे आपके बाद में वापस आने का इंतज़ार करना चाहिए? गुस्से पूछा सियाओसुए। धनुष ने एक पल के लिए सोचा और मुस्कुराते हुए कहा 18 बिलियन रखो और मुझे 10 बिलियन भेज दो। नौ ड्रैगन द्वीप को बदलने के लिए शायद बहुत बड़ी रकम लगेगी। साथ ही शेष आठ बिलियन के लिए जिनसेंग खरीदने के बाद मैं इसे रखने जा रहा हूँ। अच्छा ऐसा है। फिर मैं बाद में किसी को आपके खाते में पैसे भेजने के लिए कहूँगा। इसके अलावा ग्रैंडमास्टर, आप नौ ड्रैगन द्वीप के अपने परिवर्तन में सहायता के लिए मुझसे क्या चाहते हैं? गुने कहा मुस्कान के साथ सियाओसुए। धनुष ने पूछा, क्या साइपन में एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल की कोई विश्वसनीय निर्माण कंपनी है? मैं यहाँ एक बहुत बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी की बात कर रहा हूँ। नहीं, मास्टर के संचालन पहले केवल देश तक ही सीमित थे। लेकिन मैं हमारे अनंत दावत हॉल में कुछ लोगों से पूछूँगा और अगर कोई वहाँ किसी को जानता है तो मैं उन्हें आपके लिए खोज लूँगा, गुने कहा सियाओसुए। ठीक है, धनुष ने जवाब दिया। कॉल समाप्त करने के बाद धनुष ने मो अवेन को सैटेलाइट फ़ोन सौंप दिया और मुस्कराते हुए कहा, मैंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि हांगकांग के वे चार अरबपति वास्तव में हमें इतना नकद देंगे। मैंने मूल रूप से सोचा था कि नौ ड्रैगन द्वीप के पुनर्निर्माण के लिए पैसा अपर्याप्त होगा, लेकिन अब ऐसा लगता है कि अंतर बहुत अधिक नहीं होगा। मो अवेन के भाव हिल गए जैसे उन्होंने कहा, बॉस, आपने अभी कहा कि आप साइपन में एक बड़ी निर्माण कंपनी की तलाश कर रहे हैं, है ना? टॉम यहाँ का स्थानीय सांप है। उसे इसके बारे में पता होना चाहिए। धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने इस मुद्दे पर विचार किया, लेकिन मैं टॉम को बताने की योजना नहीं बना रहा हूँ क्योंकि मुझे यकीन नहीं है कि वह वास्तव में कौन है। बॉस, खुद टॉम के साथ कोई समस्या नहीं है क्योंकि उनके लिए अपने चरित्र को देखते हुए दूसरों के साथ घुलना मिलना असंभव है। जब तक वह हमारे द्वारा सीखी गई क्षमताओं को नहीं सीख सकता, मुझे लगता है कि इसे उससे छिपाना अनावश्यक है। इसके अलावा नौ ड्रैगन द्वीप के पुनर्निर्माण के शुरू होने के बाद साइपन से बहुत सारी निर्माण सामग्री निकल जाएगी। जब समय आता है तो उसके बारे में जानना अनिवार्य हो जाता है क्योंकि वह यहाँ का एक स्थानीय सांप है। धनुष एक पल के लिए चुप हो गया और फिर धीरे से बोला, चलो पहले इंतज़ार करते हैं और देखते हैं।
हम एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल के लोगों से इसकी तलाश करेंगे, अगर उनमें से कोई है जो यहाँ एक बड़ी निर्माण कंपनी के बारे में जानता है। यदि कोई है तो हमें उसे परेशान करने की आवश्यकता नहीं है, यदि नहीं तो मैं उससे फिर से बात करूँगा। मो अवेन ने सिर हिलाया और कुछ नहीं कहा। ढाई दिन की यात्रा के बाद जहाज़ आखिरकार सूर्यास्त के समय नाइन ड्रैगन द्वीप पर पहुँचा। जैसे ही जहाज़ एक विस्तारित मरीना बंदरगाह पर रुका, धनुष ने मो अवेन को सवार रहने का आदेश दिया, जबकि वह मो आओ को नौ ड्रैगन द्वीप पर उतरने के लिए लाया। वे पूरे रास्ते चढ़ते गए और जल्दी से पहाड़ी पर महलनुमा जागीर के पास पहुँचे। बॉस, कुछ ठीक नहीं है। चमकीले रोशनी वाले महल को देखकर मो अवेन की भौहें गहरी हो गईं। उनकी और धनुष की पैनी नज़र थी और वे साफ़ देख सकते थे कि उनसे एक किलोमीटर दूर इमारत में बहुत सारे लोग हैं। उन्होंने इमारत की परिधि में कई लोगों को बंदूकों से लैस देखा, साथ ही छलावरण वाले कुछ बहादुर लोगों को भी देखा। धनुष ने सिर हिलाया क्योंकि जब वह जवाब देने वाला था तो उसका चेहरा अचानक हिल गया। वह फिर चिल्लाया, यह कौन है? यह मैं हूँ, बॉस। वांग डोंग और एक अन्य व्यक्ति चुपचाप एक विशाल शिलाखंड से प्रकट हुए और धनुष की तरफ़ आ गए। उसने जल्दी से महल की ओर देखा और फुसफुसाया, यहाँ विशेष परिस्थितियाँ हुई, बॉस। हम वहाँ अस्थायी रूप से नहीं जा सकते। क्या हुआ? महल के अंदर कौन है? धनुष ने भ्रूभंग के साथ पूछा। जबरदस्ती मुस्कुराते हुए वांग डोंग ने कहा, हम आपसे कुछ दिन पहले यहाँ पहुँचे, बॉस। जब तक हम यहाँ पहुँचे, हमने पाया कि समुद्री लुटेरों के एक समूह ने इस जगह पर कब्जा कर लिया था और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उन्होंने सैकड़ों नागरिकों का अपहरण भी किया था। उन सभी को यहाँ हिरासत में लिया गया है। इन समुद्री लुटेरों के पास कितने लोग हैं? धनुष से पूछा। दो सौ से अधिक लोग हैं, वांग डोंग ने कहा। उनमें से हर एक बंदूक से लैस है। वुल्फ हेड ने कल आसपास के क्षेत्र में स्थिति की जाँच की और एक समुद्री डाकू ने उसे ढूंढ लिया, इसलिए वुल्फ हेड ने उस समुद्री डाकू को मार डाला। इसके बाद वह हमें आपके आगमन की प्रतीक्षा करने के लिए नौ बंदरगाहों के पास मंडराने के लिए ले गया, बॉस। वुल्फ हेड और अन्य से संपर्क करें। उन्हें तुरंत यहाँ आने के लिए कहो। धनुष ने कहा। कॉपी करो, बॉस। वांग डोंग ने जवाब दिया और जल्दी से एक सैटेलाइट फ़ोन ले लिया। आधे घंटे बाद वुल्फ हेड और दस अन्य पहुँचे। बॉस, क्या वांग डोंग ने आपको यहाँ की स्थिति बताई है? वुल्फ हेड से पूछा। उसके पास क्या आपने स्पष्ट रूप से पूछा है कि समुद्री लुटेरों का यह समूह कहाँ से आया है? धनुष से पूछा। मेरे पास है, बॉस। ये समुद्री डाकू वे हैं जो पास के पानी में काम करते हैं और उनका कोई निश्चित ठिकाना नहीं है। वे कई वर्षों से यहाँ हैं और मुश्किल से पर्याप्त भोजन प्राप्त कर पा रहे हैं और ऐसा इसलिए है क्योंकि इस क्षेत्र से बहुत कम जहाज़ गुजरते हैं। इस समुद्री डाकू समूह को ब्लडफिश समुद्री डाकू समूह कहा जाता है और इसका नेतृत्व डफस्की नामक एक व्यक्ति द्वारा किया जाता है, एक क्रूर वांछित अंतर्राष्ट्रीय अपराधी। कुछ दिनों पहले नाइन ड्रैगन द्वीप पर पहुँचने के बाद उन्होंने महल में पीछे रहने वाले लोगों की हत्या कर दी और इसे सफलतापूर्वक जब्त कर लिया। आपने सुना है कि उन्होंने नागरिकों के एक समूह का अपहरण कर लिया है, धनुष से पूछा। हाँ, मैंने इसे एक समुद्री डाकू के मुँह से निचोड़ लिया। क्योंकि उनके ऑपरेशन हाल ही में बहुत खराब हैं, उन्होंने गुप्त रूप से वेक आइलैंड में घुसपैठ की और साथ ही सात सौ से अधिक नागरिकों का अपहरण कर लिया और ज्यादातर महिलाएँ हैं।
धनुष की आँखों में एक ठंडी रोशनी चमक उठी। वह अच्छी तरह जानता था कि जिन महिलाओं का अपहरण किया गया था, उन्हें किस तरह का इलाज और पीड़ा मिलेगी। शायद ही कभी उसे मारने की इच्छा हुई हो, फिर भी वह इन समुद्री लुटेरों के प्रति निर्दयी होगा जिन्होंने कई कल्पनीय बुराइयों को अंजाम दिया। इन सभी समुद्री लुटेरों का नाश होना चाहिए। वुल्फ हेड ने गंभीरता से कहा, बॉस, हमारे पास कोई हथियार नहीं है। और अगर हम उनसे लड़ते हैं तो हमें कुछ नुकसान होगा भले ही वे पूरी तरह से नष्ट हो जाएँ। मुझे लगता है कि हमें एक योजना तैयार करने और उसके अनुसार कार्य करने की आवश्यकता है। आप इतने दिनों से यहाँ हैं, आपके मन में क्या योजना है? धनुष से पूछा। हमने यहाँ की स्थिति का जायजा लिया। ब्लडफिश समुद्री डाकू समूह के सभी सदस्य महल और उसके आसपास हैं और कुछ समुद्री डाकू कई जगहों पर पहरा दे रहे हैं। मुझे लगता है कि एक बार जब हम कार्य करते हैं तो हमें इन गार्डों को अधिकतम गति से हटा देना चाहिए, उनके हाथों से बंदूकें छीन लेनी चाहिए और फिर चुपचाप महल में घुस जाना चाहिए। सरगना डफस्की को पहले ढूंढना सबसे अच्छा है। जब तक हम उसे पकड़ सकते हैं, यह हमारे लिए आसान होगा, वुल्फ हेड ने कहा। चोरों के एक झुंड को पहले उनके नेता को पकड़कर पकड़ना यह एक बुरी योजना नहीं है। लेकिन इस डफस्की को जब्त करने के बाद उजागर किए बिना समुद्री लुटेरों को जितना हो सके मारें। जितना अधिक वे मरेंगे, उतना ही कम खतरा हमें बाद में सामना करना पड़ेगा। आवो, आप और वोल्फ हेड आपके लक्ष्य के रूप में डफस्की के साथ एक टीम बनाते हैं। दूसरों के लिए योजना के अनुसार कार्रवाई की प्रतीक्षा करें, धनुष ने ठंडेपन से कहा। समझा? धनुष ने मो आओ को देखा और कहा, जाओ और अवेन को यहाँ बुलाओ। इनमें से एक भी लुटेरा यहाँ से नहीं जा सकता। मैं अब जाता हूँ, मो आओ ने ज़ोर से कहा। जल्द ही एक योजना तैयार की गई और यह सुनिश्चित करने के लिए बार बार अनुकरण के बाद कि इसमें कोई दोष नहीं है। धनुष ने मो आओ और मो अवेन के आने के बाद हमले का आदेश दिया। वोल्फ हेड, मो अवेन और अन्य बारह आदमियों में शामिल होने के बजाय धनुष चुपचाप भूत की तरह महल की ओर बढ़ा। 200 मीटर के दायरे को कवर करने वाली अपनी आध्यात्मिक ज्ञान क्षमता और अपनी पैनी दृष्टि के कारण वह जल्द ही महल की दीवारों पर आ गया। ऐसा लगता है कि ये समुद्री लुटेरे नौ ड्रैगन द्वीप में बसने के लिए तैयार हैं। उन्होंने महल के कई स्थानों पर निगरानी कैमरे लगाए हैं। धनुष की आँखों के अंदर की ठंडक घनी और एकाग्र होती जा रही थी। वह चुपचाप दीवार में घुसकर झट से उपवनों में छिप गया। ठीक इसी समय नशे में धुत एक समुद्री डाकू इमारत से बंदूक लेकर निकला और अपने छिपने की जगह की ओर चल पड़ा। तुम अपनी ही मौत को दावत दे रहे हो। धनुष ठंडेपन से अंदर घुसा। जैसे ही दूसरा पक्ष उससे छह या सात मीटर की दूरी पर आया, उसने अपनी पैंट उतार दी और पेशाब करने ही वाला था। एक तेज खंजर ने उसका गला चीर दिया, खून के छींटे उसके दिल में चुभ गए। जल्दी से धनुष चतुराई से चला गया और शरीर को कुंज में खींच लिया। महल के पास बंदूकों से लैस दो समुद्री डाकू बातें कर रहे थे और जम्हाई ले रहे थे। उनमें से एक ने सिगरेट निकालकर सुलगा ली। गहरी सांस लेने और उसे थपथपाने के बाद वह नीचे से बुदबुदाया, भाड़ में जाओ। रात कितनी अच्छी होती है, फिर भी हम भाई यहाँ केवल रात को पहरा दे सकते हैं, जबकि बाकी सब उन औरतों को अंदर ही अंदर चोद सकते हैं।
मुझे दूसरे प्रमुख की तलाश करनी होगी और उसे बताना होगा कि मैं अपनी शिफ्ट को दिन के समय में बदलना चाहता हूँ। एक और समुद्री डाकू मुस्कुराया, अपने भाग्य से संतुष्ट रहो। उन चूजों को हमारे द्वारा दिन में बुरी तरह से उछाला जाता है। यहाँ तक कि अगर आपके पास रात की ड्यूटी नहीं है तो भी क्या आपका सामान चार्ज और स्ट्राइक करने में सक्षम होगा? कौन कहता है कि मैं नहीं कर सकता? यहाँ तक कि अगर मैं पहले ही दो बार स्कोर कर चुका हूँ तो भी मैं कर सकता हूँ। वह अभी अपनी बात पूरी नहीं कर पाया था कि एक जोड़ी बड़े हाथों ने उसके मुँह को ढक दिया और उसके पीछे एक तेज मित्सुबिशी सेना का चाकू था जिसने सीधे उसका गला काट दिया। जैसा कि उसने अपने समुद्री डाकू भाई को मरते हुए देखा था, उसने भी उसी तरह अपना मुँह ढक लिया था और उसी चाकू से उसका गला काट दिया था, जिसने उसके दिल पर वार किया। उसकी चेतना फिर धुंधली हो गई। वांग मिंग ने अपने कॉमरेड को ओके का संकेत भेजा क्योंकि वे तुरंत शवों से दो राइफलें ले गए और जल्दी से अंदर चले गए। इसी समय छह अन्य समुद्री डाकू जो तीन अन्य स्थानों पर रात की निगरानी में थे, उन्हें भी बेरहमी से मार डाला गया। उनके शवों को पेड़ों या दीवार पर खड़े कर दिया गया, जबकि उनके सभी आग्नेयास्त्रों को ले जाया गया। महल के पीछे ग्रोव में धनुष परिक्रमा करके यहाँ पहुँचे। अपनी आध्यात्मिक समझ के साथ वह इस शानदार महल के क्षेत्र का केवल पांचवां हिस्सा ही कवर कर सका। हालाँकि शायद अपने अच्छे भाग्य के कारण उन्होंने अपने बगल में एक नग्न महिला के साथ डफ्स्की का स्थान पाया था। उसे यकीन था कि यह आदमी डफस्की था क्योंकि वुल्फ हेड ने चुपके से उसकी एक तस्वीर ली थी, फ़ोटो में शक्ल सूरत आदमी के साथ भी वैसी ही थी। हुश! मानो एक फुर्तीली आत्मा वानर धनुष चुपचाप दूसरी मंजिल की खिड़की पर चढ़ गया और फिर चुपचाप महल में प्रवेश कर गया। कमरा एक जिम था जिसमें बहुत सारे फिटनेस उपकरण थे। ज़ाहिर है, इसे पिछले मालिक ने पीछे छोड़ दिया था। जिनके अंदर एक समुद्री डाकू था जिसके शरीर पर निशान थे और वह एक सो रही महिला को गले लगा रहा था जिसके चेहरे पर आँसू थे। पफ! एक खंजर से समुद्री डाकू का गला आसानी से खुल गया क्योंकि धनुष ने चुपचाप दरवाज़ा खोला और महिला को परेशान किए बिना बाहर चला गया। जल्द ही धनुष ने गलियारे से गुजरने वाले दो समुद्री लुटेरों को मार डाला और फिर आसानी से डफस्की के कमरे में घुस गया। कौन है भाई? जैसा कि वह सतर्क था, दरवाज़ा खुलने की कमज़ोर आवाज़ ने डफस्की को उसकी नींद से जगा दिया क्योंकि उसके हाथ एक फ्लैश में तकिए के नीचे चले गए। पफ! धनुष ने अपने हाथ में खंजर फेंका और डफस्की के हाथ पर ठीक से प्रहार किया क्योंकि उसकी आकृति धराशायी हो गई और उसके सामने दिखाई दिया। उसके सिर पर ज़ोर से मुक्का मारा और उसी समय अपना मुँह ढक लिया। बैम! अचानक धनुष ने महसूस किया कि उसकी पीठ पर एक मुक्का मारा जा रहा है, जिससे वह अत्यधिक बल के कारण एक दबी हुंकार से बाहर निकल गया। वह तुरंत बिस्तर से कूद गया और उसने देखा कि वह निरी नग्न महिला भी बिस्तर से कूद गई थी और उसने लड़ाई की मुद्रा बना ली थी। वो भी दुश्मन थी। जैसे ही वह महिला की ओर बढ़ा, धनुष की आँखों के भीतर शीतल प्रकाश चमक उठा। यदि वह एक साधारण महिला थी जिसे बंदी बना लिया गया था तो वह कार्रवाई नहीं करेगा और उसे मार डालेगा, लेकिन वह कभी भी समुद्री डाकू पर दया नहीं करेगा क्योंकि वह महिला थी। उसने अपने हाथ का उपयोग किए बिना गोली मार दी और उसे बिजली की तेज़ी से नीचे गिरा दिया, जिससे वह आसानी से मर गई।
दफ्सकी की ओर देखा और चुपके से एक जबरदस्ती और कर्कश मुस्कान बिखेर दी। उसने अभी अभी महिला की उपेक्षा की थी, अचानक उसे एहसास हुआ। केवल पुरुष ही उसके लिए खतरा नहीं था, यहाँ तक कि स्त्री भी बहुत खतरनाक थी। गनीमत रही कि महिला के पास कोई हथियार नहीं था, नहीं तो अब तक उसे गोली मार दी गई होती। शायद वह नहीं मरेगा, लेकिन गार्ड से पकड़े जाने और इतने करीब से गोली लगने से वह घायल हो जाएगा। इसके अलावा, हालाँकि घायल होना एक मामूली मामला था क्योंकि गोलियाँ उसके शरीर को आसानी से नहीं भेद सकती थीं, लेकिन जैसे ही गोली की आवाज सुनाई देती, खामोश रात में बहुत तेज आवाज होती और पूरे महल के सभी समुद्री डाकू सतर्क हो जाते। धनुष ने रस्सी की तलाश के बाद बेहोश डफस्की को बाँध दिया और सीधे कमरे से बाहर निकल गया। अब तक वह चुपके से उन समुद्री लुटेरों पर स्वतंत्र रूप से हमला कर सकता था। जितना अधिक उसने उन्हें मार डाला बाद में उनके लिए उतना ही कम खतरनाक था। दस मिनट बाद दर्जनों समुद्री डाकू उनकी नींद में मारे गए। महल में दर्जनों समुद्री डाकू भी थे, जो महिलाओं पर खेती के काम के दौरान बेरहमी से मारे गए थे। इन पकड़ी गई महिलाओं के लिए जो लगभग सभी दयनीय स्थिति में थीं, धनुष और उसके लोगों ने उन्हें नहीं मारा और सीधे उन्हें बाहर निकाल दिया। टकराना। खामोश शांत रात आखिरकार एक बंदूक की गोली से टूट गई। इसके तुरंत बाद नग्न समुद्री डाकू दहाड़ते हुए और एक एक करके बाहर निकल गए, अपनी बंदूकें पकड़ लीं और जोर से चिल्लाए, पूछ रहे थे कि वास्तव में क्या हुआ था और किसने गोली मारी थी। असमंजस के दौरान धनुष और अन्य चौदह लोगों ने आश्चर्यजनक रूप से बीस से अधिक समुद्री लुटेरों को मारा और मार डाला। जवाबी हमला। धनुष के वुल्फ हेड और मो आओ के पास आने के बाद उसने बिना किसी हिचकिचाहट के एक आदेश जारी किया। किले के अंदर भीषण गोलाबारी शुरू हो गई। धनुष और उसके आदमियों के बीच समन्वय ने इन समुद्री लुटेरों को कमजोर बना दिया, जो पहले ही झटके में गिर गए। उनके शॉट लेने के बाद शुरू से ही सौ से अधिक समुद्री लुटेरे मारे जा चुके थे। ठीक इसी क्षण मो आव ने धनुष से डफस्की के कमरे के बारे में जाना और उसे ऊपर ले आए क्योंकि उसने डफस्की को जगाया। तुम कौन हो? डफस्की जागने के तुरंत बाद चिल्लाया और खुद को मित्सुबिशी सेना के चाकू से बंधे हुए पाया जो उसकी गर्दन पर दबा हुआ था। मैं इस द्वीप का मालिक हूँ। अपने गुर्गों से कहो कि वे अपनी बंदूकें नीचे रखें और महल के बाहर चौक पर जाएँ। नहीं तो मैं तुम्हें पहले मारूँगा। धनुष ने व्यंग्य किया। डफस्की की आँखों में एक चमकदार रोशनी फैल गई। वह अपने जीवन को जोखिम में डाल रहा था और कई निराशाजनक स्थितियों से गुजरा था, लेकिन वह अब जैसी खतरनाक स्थिति में कभी नहीं था। एक पल के लिए चुप रहने के बाद वह फिर गलियारे में मौजूद दर्जनों समुद्री लुटेरों पर गरजे, आप सभी बाहर चौक पर जाएँ और अपनी बंदूकें गिरा दें। समुद्री लुटेरों ने एक दूसरे को निराशा में देखा। वे हिचकिचाए क्योंकि वे जानते थे कि एक बार जब वे अपनी बंदूकें गिरा देंगे तो वे शायद मारे जाएँगे। Bang bang. धनुष की दिशा में दो बार अपनी बंदूकें दागी। लक्ष्य न तो धनुष और अन्य थे, बल्कि बंधक डफस्की थे। उसकी निशानेबाजी बहुत सटीक थी क्योंकि एक गोली डफस्की के दिल में लगी और दूसरी उसके माथे पर लगी, जिससे उसकी तुरंत मौत हो गई। चकमा।
धनुष का शरीर पास के कमरे में चला गया क्योंकि बाकी लोग जल्दी से पास के अन्य कमरों में छिप गए, बिना किसी हिचकिचाहट के खिड़कियाँ खोलकर तेज़ी से खिड़कियों से बाहर निकल गए। गलियारे से एक दहाड़ सुनाई दी, जिसके तुरंत बाद भयंकर गोलियों की आवाज़ सुनाई दी, उन्हें भागने मत दो। मार डालो। दर्जनों समुद्री लुटेरे अंदर घुसे, लेकिन दरवाज़ा खोलने के बाद अंदर कोई नहीं मिला और सभी खिड़कियाँ खोल दी गईं। दो मिनट बाद धनुष और अन्य महल के पीछे हरे भरे जंगल में एकत्र हुए। एक व्यक्ति के अलावा, जिसके हाथ में गोली लगी थी, बाकी लोग स्वस्थ थे। घायल आदमी को थपथपाते हुए धनुष फुसफुसाया, तुम्हारी चोट कैसी है? क्या यह गंभीर है? यह ठीक है, व्यक्ति ने अपना सिर हिलाया। वुल्फ हेड की ओर अपना सिर घुमाते हुए धनुष ने गहरी आवाज़ में पूछा, वह समुद्री डाकू कौन है जिसने डफस्की को मारने की हिम्मत की? क्या वह दूसरे समुद्री लुटेरों के मारे जाने से नहीं डरता? वह ब्लडफिश पायरेट्स का दूसरा नेता है। यह दुर्घटना मेरी खराब योजनाओं के कारण हुई है, क्योंकि मैं भूल गया था कि ये समुद्री लुटेरे एक निर्दयी और हृदयहीन झुंड हैं। अन्य समुद्री लुटेरे उसे डफ्स्की की हत्या के लिए दोष नहीं देंगे। वे बेवकूफ़ नहीं हैं, वे निश्चित रूप से जानते हैं कि आत्मसमर्पण करने के बाद वे हमारे द्वारा मारे जा सकते हैं, वुल्फ हेड ने कहा। आज रात की कार्रवाई विफल रही है, इसलिए हम तुरंत वापस ले लेंगे। मैं कुछ लुटेरों के हाथों अपने लोगों को खोने का जोखिम नहीं उठा सकता। अगर उनमें हिम्मत है तो वे महल के अंदर ही रहेंगे। लेकिन किसी भी हाल में हम तड़के हमला जारी रखेंगे, धनुष ने सिर हिलाते हुए हामी भर दी। बॉस, आपकी अगली योजना है। वुल्फ हेड ने उत्सुकता से कहा। मेरी योजना बहुत सरल है, धनुष ने कहा और गंभीर रूप से मुस्कुराया। हम उन समुद्री लुटेरों पर लगातार धावा बोलने का हर मौका पाएँगे। उन्हें एक एक करके मारो जितने हम कर सकते हैं। कुल मिलाकर मैं उन्हें मार डालूँगा और उन्हें इतना भयभीत कर दूँगा कि वे भाग जाएँगे। जब तक वे महल से बाहर आते हैं, वे मर चुके होते हैं। बाकी लोगों ने एक दूसरे की तरफ़ देखा और सिर हिलाकर हामी भर दी। वे इसी तरह इन दुष्ट समुद्री लुटेरों से घृणा करते थे और उन्हें मारने में कोई हिचकिचाहट नहीं थी। रात में देर से महल से दो किलोमीटर दूर धनुष और बाकी लोग शिलाखंडों और पेड़ों के बीच छिप गए, चुपचाप महल को देखते रहे। उन्होंने उस तरफ़ से गोलियों की आवाज़ें और डाकुओं की दहाड़ सुनी। आवाज़ें और करीब आ रही थीं। लगभग 650 मीटर दूर सबमशीन गन के साथ 10 आदमी हमें खोज रहे हैं। बोल्डर के पीछे खड़े होकर वुल्फ हेड ने जाँच करने के लिए अपना सिर बाहर निकाला और फुसफुसाया। धनुष ने मो भाइयों को इशारा किया और दोनों चुपचाप पास के पेड़ों में फिसल गए। उन्होंने फिर कहा, भेड़िया सिर, जब वे आसपास के क्षेत्र में पहुँचे तो तुरंत उन पर हमला करें। कार्य को अच्छी तरह से सौंपने का ध्यान रखें और उन्हें पूरी तरह से समाप्त करने का प्रयास करें। हाँ, वुल्फ हेड ने धीमी आवाज़ में जवाब दिया। सात आठ मिनट बाद दस सशस्त्र समुद्री लुटेरों ने उन्हें पकड़ लिया था, लेकिन उन्होंने फ्लैशलाइट का इस्तेमाल नहीं किया क्योंकि दुश्मन छिपे हुए थे और वे अंधेरे में हमला नहीं करना चाहते थे। उश उश उश। दस समुद्री लुटेरों के पास चुपचाप कई सिलहूट दिखाई दिए।
जैसे ही खंजर उनके शरीर में चुभे, उनके चिल्लाने पर और भी क्रूर हमले किए गए। केवल पांच या छह सेकंड के भीतर दस समुद्री लुटेरों के पास गोली चलाने का समय भी नहीं था और वे सभी मारे गए। वुल्फ हेड और अन्य को दस सबमशीन बंदूकें दी। धनुष ने एक लुटेरे की लाश को किनारे कर दिया और ठंडेपन से महल की ओर देखने लगा। वुल्फ हेड की संख्या गणना के अनुसार महल में समुद्री लुटेरों की संख्या एक सौ से कम होनी चाहिए थी। उनमें से दस और मारे जाने के बाद समुद्री लुटेरों की संख्या फिर से कम हो गई। जल्द ही दो भाई मो अवेन और मो आओ दस बंदूकों के साथ लौट आए। उन्होंने धनुष के चारों ओर बंदूकें गिरा दी और फिर अपने चेहरे से खून पोंछते हुए कहा, हमें दूसरी दिशा में दस समुद्री डाकू भी मिले, इसलिए हमने उन्हें साफ किया और उनकी बंदूकें भी लूट लीं। वैसे भी बॉस, क्या हमें फिर से आगे बढ़ना चाहिए? धनुष के मुंह के कोने पर एक मुस्कान दिखाई दी और उसने अपना सिर हिलाया और कहा, जल्दी करने की कोई जरूरत नहीं है। अब हम अंधेरे में हैं, जबकि दुश्मन रोशनी में हैं। हमें बस पूरे महल की निगरानी करने की जरूरत है। एक बार जब कुछ लोग बाहर आए तो उन्हें मार डालो। मुझे उन बचे हुए कमीनों को डरा देना चाहिए, उन्हें बता देना चाहिए कि डर क्या है। आज रात कुछ और लोगों को मारने के लिए मैं और आवू चुपके से महल में घुस गए, मो अवेन से पूछा। धनुष हंसे, कोई बात नहीं। बेशक मैं भी उनमें से कुछ को मारने के लिए चुपके से आऊंगा। वुल्फ हेड, आप पूरे महल की निगरानी के लिए जिम्मेदार होंगे। क्या आप यह कर सकते हैं? एक टेढ़ी मुस्कान बिखेरते हुए वुल्फ हेड ने कहा, यह महल बहुत बड़ा है और इसमें बहुत सारे स्थान हैं जिनका उपयोग हम चुपके से कर सकते हैं। हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे। चिंता मत करो, वे इतनी आसानी से बाहर आने की हिम्मत भी नहीं करेंगे। अगर वे करते भी हैं तो वे शायद एक साथ बाहर आएंगे, धनुष ने मुस्कराते हुए कहा। तो यह कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। हम में से बारह एक एक जगह पकड़ेंगे और पहाड़ी से नीचे उतरने वाले सभी आसान रास्तों को बंद कर देंगे, वुल्फ हेड ने कहा। महल के अंदर महल के हॉल में चुपचाप बैठने के दौरान इंग्लैंड ने एक सबमशीन गन पकड़ रखी थी। उसके सामने फर्श पर खून से लथपथ अठहत्तर लाशें पड़ी थीं। वे उनके द्वारा पकड़े गए पुरुष नागरिक थे। वह मारने की तीव्र इच्छा में था, क्योंकि केवल रक्त ही उसे उत्तेजित कर सकता था ताकि वह भयभीत न हो। महल में समुद्री लुटेरों की संख्या, जिनकी संख्या 242 थी, कई नुकसानों के बाद घटकर केवल छियानवे रह गई थी, जबकि अन्य पक्ष केवल एक दर्जन थे। वे विशेषज्ञ थे और उस पर शक्तिशाली। वह एक बार एक विशेषज्ञ भी थे, संयुक्त राज्य अमेरिका के मरीन कॉर्प्स के एक विशेषज्ञ। सेना में किसी के साथ संघर्ष होने के कारण और उसके द्वारा दूसरे पक्ष को मारने के कारण वह भाग गया और सेना से भाग गया। भागने के वर्षों बाद उन्होंने अंतः डफस्की के अधीन शरण ली। हालांकि उन्होंने ऐसी निडर टीम कभी नहीं देखी थी। यहां तक कि मरीन कॉर्प्स में शीर्ष पायदान के सैनिकों को भी उस वर्ष भर्ती किया गया था, शायद उनकी तुलना किसी अन्य पार्टी से नहीं की जा सकती थी। दूसरा मुखिया, तीसरा सरदार हुतू ने दो खोजी दलों को भेजा, कुल बीस पुरुष, और वे अब तक वापस नहीं आए हैं।
क्या उनका एक्सीडेंट हो सकता है? बाहर से एक हट्टा-कट्टा, भद्दा और खूंखार दिखने वाला आदमी अपनी कमर पर सबमशीन गन और दर्जनों मैगजीन लिए बाहर से आया। इससे पहले कि वह लगभग मारने में सक्षम आंखों के साथ सोफे से अचानक कूद गया, इससे पहले इंग्लैंड ने खाली देखा। उसने बड़े आदमी के कपड़े पकड़ लिए और गुस्से से चिल्लाया, क्या कहा तुमने? हुतू ने दुश्मनों की तलाश में बीस भाइयों को भेजा। हाँ, हट्टा-कट्टा आदमी कुछ उन्मत्त था और उसने तुरंत उत्तर दिया। कितने दिन हो गए? इंग्लैंड दहाड़ा। लगभग एक घंटा, हठीले आदमी ने कहा। हट्टे-कट्टे आदमी को रिहा करते हुए इंग्लैंड पीला पड़ गया और अंदर से थोड़ा कांप गया। उन्होंने एक बार नियमित सैन्य प्रशिक्षण लिया था और गुप्त अभियानों को अंजाम देने के लिए कई देशों में गए थे। कई बार वह बंदूकों के जंगल और गोलियों की बौछार से बच गया था, इसलिए वह अच्छी तरह जानता था एक कुलीन वर्ग की असली ताकत क्या होती है। ये शत्रु भयानक थे। बीस भाइयों को बाहर भेजना, हुतू ने उन्हें सिर्फ मरने के लिए भेजा था। इंग्लैंड ने गुस्से से आग बबूला होकर कहा, हुतू कहाँ है? हट्टे-कट्टे आदमी ने कहा, तीसरा नेता एक रक्षात्मक परिधि तैनात कर रहा है और कुछ भाइयों को छिपे रहने के लिए और कुछ को बाहर संतरी के रूप में दिखाई देने के लिए नियुक्त कर रहा है। इस प्रकार इस क्षेत्र में आने के बाद हम दुश्मनों का पता लगाने में सक्षम होंगे। अपनी मुट्ठी बंद करके इंग्लैंड हॉल से बाहर निकल गया और जल्दी से हुतू को ढूंढ लिया। बिना किसी शब्द के वह हुतू की ओर दौड़ा और उसके आयनीकृत जलते हुए लंबे बालों को पकड़ लिया, बलपूर्वक उसे नीचे खींच लिया और हुतू के पेट पर घुटने से लात मारी, सीधे उसे एक झींगा जैसी आकृति में भेज दिया, क्योंकि उसका शरीर मुड़ा हुआ था और जमीन पर मरोड़ रहा था। उसके बाद उसने कई बार हुतू के शरीर पर क्रूरता से लात मारी और गुस्से से शाप दिया, तुम कमबख्त बेवकूफ, क्या तुमने दुश्मन की ताकत को स्पष्ट रूप से नहीं देखा? हमारे पास दो सौ से अधिक लोग हैं, फिर भी केवल एक दर्जन आदमियों के साथ उन्होंने हम में से एक सौ से अधिक को मार डाला। अब बताओ, क्या तुमने इस तरह का दुश्मन पहले देखा है? ओह, फिर भी तुमने मेरी अनुमति के बिना अचानक बीस भाइयों को भेज दिया। तुमने कमबख्त कमीने ने उन भाइयों को मरने के लिए भेज दिया। मैं यह कहने की हिम्मत कर सकता हूं कि वे बीस भाई अब तक महल के पास मारे जा चुके हैं। क्या बेवकूफ स्वर है। आप रणनीति के बारे में कुछ नहीं जानते हैं, क्योंकि आपने बाकी भाइयों को बाहर भेजने का फैसला किया है, जिससे हमें फिर से बड़ी क्षति हुई है। अब से आप ब्लडफिश पायरेट के तीसरे नेता नहीं हैं। तुम सब मेरी बात सुनो। जब तक आप उसके द्वारा मारा जाना नहीं चाहते, तब तक कोई भी उसकी बात फिर कभी नहीं सुनेगा। क्या तुम सबने मुझे सुना? आसपास के दर्जनों समुद्री लुटेरों ने देखा कि हुतू मुड़ा हुआ है और जमीन पर चिल्ला रहा है। जिसके बाद उन्होंने उग्र इंग्लैंड पर नजर डाली और अंत में जोर से जवाब दिया, हाँ, हमने इसे सुना। इंग्लैंड ने एक गहरी सांस ली, हुतू को पकड़ लिया और कहा, यदि आप हमारे ब्लडफिश समुद्री डाकुओं में एकमात्र स्नाइपर नहीं होते और मेरे प्रति आपकी वफादारी के कारण मैं वास्तव में आपको पहले ही मार चुका होता।
अब से मेरे साथ रहना याद रखना। हाँ। हुतु जानता था कि इंग्लैंड की ताकत कितनी भयानक है, साथ ही उसकी क्रूरता भी। हालाँकि वह अंदर से कुछ नाराज़ था, फिर भी वह उस आदमी के प्रति सम्मान रखता था। जैसे ही इंग्लैंड ने हुतु को गिराया, उसने फिर भारी स्वर में कहा, हमारे सभी भाइयों को वापस महल में बुलाओ और सब कुछ पैक कर दो। महल में सभी हथियार ले लीजिए। हम अब यहाँ और नहीं रह सकते, नहीं तो हम दुश्मनों द्वारा मारे जाएँगे। इस सेकंड चीफ, क्या आपका मतलब है? हम भाग रहे हैं, एक साधारण समुद्री डाकू नेता ने ज़ोर से पूछा। इंग्लैंड ने भारी स्वर में कहा, यद्यपि भागने के बारे में बोलना हमारे लिए अपमानजनक है, यह सच है। शत्रु बहुत शक्तिशाली हैं। मैंने एक बार संयुक्त राज्य अमेरिका की मरीन कॉर्प्स में सेवा की थी और दुनिया के विभिन्न देशों के कई शीर्ष लड़ाकों से लड़ा था, इसलिए मैं अपने दुश्मनों की ताकत को अच्छी तरह जानता हूँ। संख्या में कम, वे केवल एक दर्जन लोग हैं। फिर भी यह उनकी व्यक्तिगत क्षमताएँ हो या टीम वर्क, वे मेरे जीवन में अब तक देखे गए सर्वश्रेष्ठ और सबसे दुर्जेय समूह में से हैं। अगर हम नहीं भागे तो हम यहीं मर जाएँगे और वे हमें धावा बोलना और मारना जारी रखेंगे। अब बताओ, क्या तुम यहीं मरना चाहते हो? नहीं, मैं यहाँ मरना नहीं चाहता। शेष सभी समुद्री डाकू ज़ोर से चिल्लाए। फिर इस जगह से भागो क्योंकि तुम मरना नहीं चाहते हो। हम समुद्री डाकू हैं। एक शक्तिशाली गुच्छा का सामना करते हुए हम तुरंत भागते हैं, कमज़ोर शिकार से मिलकर हम उन्हें उनके पास मौजूद सभी चीज़ों से निचोड़ लेते हैं। तो अपने गधे को इस द्वीप को छोड़ने के लिए तैयार हो जाओ। हाँ। दर्जनों समुद्री डाकू महल में लौट आए और यात्रा के लिए पर्याप्त भोजन तैयार करने के साथ साथ सभी हथियारों और बारूद को पैक करना शुरू कर दिया। वे हताश अपराधी हो सकते हैं, लेकिन वे मरना कभी नहीं चाहते थे। वे समुद्री डाकू थे। उन्होंने सबसे जघन्य अपराध किए और इंटरपोल द्वारा वांछित थे। फिर भी लूटपाट और लूटपाट वे थे जिन्हें वे अपनी कार्यशैली के अनुरूप महसूस करते थे। अगर कोई जीवित रह सकता है तो कौन मरना चाहेगा? क्योंकि मरने का मतलब था कि उनके लिए कुछ नहीं बचेगा। एक हट्टाकट्टा आदमी इंग्लैंड आया और बोला, दूसरा प्रमुख, हमें सभी बंदियों के साथ क्या करना चाहिए? मार डालो। हुए इंग्लैंड ने गहरी आवाज़ में पूछा, उनमें से कितने बचे हैं? आपने अभी अभी मारे गए सात को छोड़कर अभी भी 126 बचे हैं। हमारे भाइयों ने उन्हें बंद कर रखा है। जब तक आप आदेश जारी करते हैं, हम उन सभी को एक साथ मार सकते हैं, हट्टे कट्टे आदमी ने कहा। महल में कितना खाना बचा है? एक बार फिर इंग्लैंड से पूछा। यह हमारे भाइयों के लिए दो महीने के भोजन के लिए पर्याप्त होना चाहिए, हट्टे कट्टे आदमी ने कहा। इंग्लैंड की आँखों में एक चमकीली चिंगारी चमक उठी जब उसने गहरी आवाज़ में कहा, दस लोगों को ले लो और बाकी को यहाँ रख दो। और याद रखें कि महल का सारा खाना ले लें। हम उन लोगों ने कहा कि यह जगह उनकी है। मैं देखना चाहता हूँ कि वे बाकी बंदियों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं। वो हट्टाकट्टा आदमी हैरान था। दूसरा प्रमुख, हम उन्हें यहाँ क्यों छोड़ रहे हैं?
लगभग सभी शेष बंदी महिलाएँ हैं, यहाँ तक कि हमारे भाइयों ने अभी तक उनमें से दर्जनों पर खेती नहीं की है। उन्हें दुश्मनों के लिए छोड़ना बहुत सस्ता है, नहीं? तुम कुछ नहीं जानते, बेवकूफ़, इंगेलुंड गंभीर रूप से मुस्कुराया। हम सारा खाना ले जा रहे हैं और बंदियों को यहीं छोड़ रहे हैं, लेकिन उन्हें भी खाना है। यदि उन लोगों को इन बंधुओं के जीवन और मृत्यु की परवाह नहीं है तो वे इन महिलाओं को अपना भोजन नहीं देंगे और इस प्रकार उन्हें भूखा मार डालेंगे। लेकिन अगर वे अपने खाने पीने का कुछ हिस्सा इन महिलाओं को दे दें तो हम क्या उनके खाने पीने का सामान उसमें मदद कर पाएगा? तुम्हारा मतलब है। दबंग चकित था, तुम महिलाओं के साथ दुश्मनों को नीचे खींचना चाहते हो। बिल्कुल इंग्लैंड ने गर्व से कहा। हट्टाकट्टा आदमी एक पल के लिए झिझका और फिर बोला, फिर हम दस महिलाओं को लेने के बजाय सभी महिलाओं को पीछे क्यों नहीं छोड़ देते? इंग्लैंड ने हट्टे कट्टे आदमी के सिर पर थप्पड़ मारा और गुस्से से कहा, क्या तुम एक कमबख्त बेवकूफ़ हो? कोई नहीं कह सकता कि हम सुरक्षित बच पाएँगे या नहीं। अभी के लिए हम केवल यह उम्मीद कर सकते हैं कि वे बंदियों की उपेक्षा नहीं करेंगे। अगर वे ऐसा करते हैं तो हम उन दसों को बंधकों के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि बच निकलने में उन्हें कोई परेशानी न हो। अच्छा ऐसा है हट्टे कट्टे आदमी ने अपना सिर खुजाया क्योंकि उसका रुखा चेहरा बुरी तरह से मुस्करा रहा था। ब्लडफिश समुद्री डाकू बहुत तेज़ी से चले गए, जो कुछ ऐसा था जो उन्होंने शायद ही कभी किया हो। आधे घंटे के अंदर ही महल के सारे हथियार और खाने पीने का सामान पैक कर दिया गया। उनमें से हर एक के पास अब एक बड़ा बैग था और वे 20 से 30 सशस्त्र समुद्री लुटेरों की सुरक्षा में पीछे से चुपचाप महल से बाहर निकल गए। जहाँ तक नागरिकों को बंदी बनाकर रखा गया था, उन सभी को हॉल में बंद कर दिया गया था, यहाँ तक कि सभी खिड़कियों को तख्तों से कसकर बंद कर दिया गया था। महल के पीछे पहाड़ी के आधे रास्ते में वांग मिंग और उनके साथी अपने हाथों में मिनी दूरबीन के साथ घास के घने पैच के बीच छिपे हुए थे, महल के आसपास की सभी गतिविधियों को देख रहे थे। कोई आ रहा है, वांग मिंग अचानक फुसफुसाया। दूसरे आदमी ने कुछ सेकंड के लिए देखा और फिर फुसफुसाया, यह महल में समुद्री डाकू हैं। ऐसा लगता है कि वे भागने वाले हैं। वांग मिंग ने सिर हिलाया, एक सैटेलाइट फ़ोन निकाला और एक नंबर डायल किया। वुल्फ हेड समुद्री डाकू भागने वाले हैं। वे बड़ी संख्या में हथियार और खाद्य सामग्री ले जा रहे हैं और दस नागरिक भी पकड़े हुए हैं। वे पिछली पहाड़ी की ओर बढ़ रहे हैं। उसकी नकल करें। सावधान रहो और कवर लो। सैटेलाइट फ़ोन से वुल्फ हेड की आवाज़ आई। दूसरी दिशा में। सैटेलाइट फ़ोन वापस लेते हुए वुल्फ हेड ने धनुष की ओर देखा और कहा, बॉस, वे समुद्री डाकू भाग जाने वाले हैं और वांग मिंग की स्थिति की ओर बढ़ रहे हैं। उन्हें वहाँ की पगडंडियों को नीचे ले जाना चाहिए। और मुझे संदेह है कि उनके जहाज़ भी वहाँ छिपे हुए हैं। चलो पकड़ लेते हैं और उन्हें मारने और मारने का सही समय ढूंढते हैं। बाकी लोगों को अपनी सुरक्षा को पहले प्राथमिकता देने के लिए कहें, धनुष ने व्यंग्य से कहा। ठीक है। वुल्फ हेड ने तुरंत सैटेलाइट फ़ोन का इस्तेमाल किया और समूह को एक संदेश टाइप किया। दस मिनट बाद धनुष वुल्फ हेड और अन्य लोगों को वांग मिंग के ठिकाने पर ले गया। मिनी दूरबीन के माध्यम से नीचे की घुमावदार पहाड़ी सड़क पर समुद्री लुटेरों को देखते हुए धनुष ने ठंडी मुस्कान बिखेरी और गहरी आवाज़ में कहा, अवेन, आओ। यदि आप नागरिकों पर घात लगाकर हमला करते हैं तो आप कितने लोगों को घायल किए बिना मार सकते हैं?
कम से कम दस एक पल के लिए विचार करने के बाद मो अवेन ने कहा, तो जाओ। इसके अलावा उन्हें भ्रमित करने के लिए फेंक दें और उनके बचने के लिए उन्हें धीमा करने के लिए कुछ परेशानी दें। धनुष ने सिर हिलाकर स्वीकृति दे दी। ठीक है। मो अवेन और मो आओ ने जवाब दिया और जल्द ही पास के जंगल में गायब हो गए। वुल्फ हेड की ओर मुड़ते हुए धनुष ने फिर कहा, अपने आदमियों को ले जाओ और किनारे पर चले जाओ। बीस मिनट के भीतर उनके सामने कुछ जाल लगाने की कोशिश करें और फिर आप जितने समुद्री लुटेरों को मार सकते हैं, उन्हें मार दें। उसकी नकल करें। अपने होठों को चाटते हुए वुल्फ हेड ने जवाब दिया और तुरंत अन्य ग्यारह आदमियों के साथ चला गया। धनुष ने शिलाखंड पर कदम रखा और तेजी से नीचे की ओर दौड़ा। वह तेजी से और हमेशा की तरह सुचारू रूप से चले गए। केवल दो मिनट के भीतर वह भागते हुए विपरीत पक्ष से सैकड़ों मीटर पीछे हो गया था। उनके द्वारा खोजे बिना वह फिर छिप गया। Bang bang bang. गोलियों की एक श्रृंखला के रूप में सुना गया था क्योंकि सबसे आगे कई समुद्री डाकू एक के बाद एक जमीन पर गिर गए थे। दो सबमशीन बंदूकों की लपटें चाट रही थीं, जैसे कि कटाई करने वाले जो सबसे आगे समुद्री लुटेरों के जीवन का दावा करते थे, जैसे कि वे गेहूं थे। जैसा कि इंग्लैंड के लिए था जो सबसे आगे था, अगर यह गोलियों की लाइन को अवरुद्ध करने के लिए उसके पास एक समुद्री डाकू को तुरंत पकड़ने की उसकी तीव्र प्रतिक्रिया के कारण नहीं होता, तो उसे भी गोली मार दी जाती। Scatter and strike back. Engelund ने समुद्री लुटेरों के छलनी शव को धकेला और चीता की तरह पास की झाड़ियों में पीछे हट गया। कई बार लुढ़कने और खुद को वहां रखने के बाद उन्होंने शॉट्स की दिशा में अपनी सबमशीन गन के थूथन को निशाना बनाया। Bang bang. जैसे ही अंधेरे ने सामने की ओर निशाना साधा और ट्रिगर खींच दिया, गोलियों की बौछार जैसे मूसलाधार बारिश हो रही थी। शाखाओं को उड़ते हुए भेजा गया और चारों ओर चट्टानें बिखरी पड़ी थीं। फिर भी गोलियों की आवाज बंद हो गई थी और दुश्मन के दो आदमी पहले ही उस स्थिति को छोड़ चुके थे। इसी समय अन्य समुद्री डाकू जो बंदूकें ले जा रहे थे, ने भी उस दिशा की ओर पलटवार करना शुरू कर दिया, जहां से गोलियों की बौछार शुरू हुई थी। आधे मिनट की शूटिंग के बाद कुछ लोगों ने तो अपनी दूसरी मैगजीन भी बदल ली थी। गोली चलाना बंद करो और अपना बारूद बचाओ, इंग्लैंड गुर्राया। तुरंत समुद्री लुटेरों ने अब गोलीबारी नहीं की, लेकिन वे अभी भी शाखाओं और पत्तियों के माध्यम से दुश्मनों की तलाश में आसपास की झाड़ियों में छिप गए। दुर्भाग्य से, चाहे उन्होंने उन्हें कितना भी खोजा हो, वे उनका कोई निशान नहीं खोज सके। यह प्रतीक्षारत खेल असाधारण रूप से भयानक था। हर समुद्री लुटेरे के दिल में गहरा डर समा गया था, क्योंकि वे उन दुश्मनों की छाया भी नहीं देख सकते थे जिन्होंने अपने दर्जनों भाइयों को बेरहमी से मार डाला था। उन शाखाओं और पत्तियों के माध्यम से जो खून के एक पूल में गिरे हुए थे, उनके दिल रसातल में गिर गए। इस सेकंड चीफ, हमें क्या करना चाहिए? स्नाइपर राइफल से लैस हुतू काफी लंबे समय से अपने स्नाइपर स्कोप से निगरानी कर रहा था, फिर भी वह दुश्मनों का पता नहीं लगा सका। वह ध्यान से पीछे मुड़ा और इंग्लैंड से पूछा जो उससे कुछ मीटर की दूरी पर था। उसकी आंखों में शीतलता भरी हुई थी। इंग्लैंड ने अपना सिर हिलाया और पीछे की ओर देखा। फिर वे भारी स्वर में बोले, किसी से कहो कि वह उन नागरिकों का उपयोग बंदूकों को रोकने के लिए करे, जिससे वे हमारी मानव ढाल बन जाएं। अगर अंधेरे में छिपे उन हरामखोरों को गोली चलानी है तो उन्हें पहले उन नागरिकों को मारने दो।
जल्दी से सात या आठ समुद्री डाकू झाड़ियों से रेंगते हुए ऊपर आए और तेजी से जमीन पर पड़े दस नागरिकों के सामने आ गए। कुछ देर पीटने के बाद जमीन से उठाकर उनकी पीठ थपथपाई। नेतृत्व करो। दस नागरिक, जिनमें से छह पुरुष थे और चार बल्कि सुंदर महिलाएं थीं, उन्हें भोजन और दवाइयां ले जाने के लिए समुद्री लुटेरों की मदद करने के लिए मजबूर किया गया था। इस समय वे भयभीत भावों के साथ घातक रूप से पीले दिखाई दे रहे थे। दो काफी डरपोक महिलाओं के पैर भी कांप रहे थे। पी कृपया मैं आपसे विनती करता हूं, हमें मत मारो। एक लंबा और बड़ा आदमी अचानक एक छोटी लड़की की तरह डर के मारे रो पड़ा। उसके पैर कांप रहे थे, होंठ कांप रहे थे और यहां तक कि उसकी कमर में वाटरमार्क भी था। तुम कमबख्त गधे, तुम डर गए और खुद पेशाब कर लिया। उसके पीछे वाले समुद्री डाकू ने, जिसने अभी अभी उसके पेशाब को सूंघा था, लंबे आदमी के सिर पर जमकर प्रहार किया, जिससे बुरी तरह से पीटा गया आदमी सीधे जमीन पर गिर गया। उसके बाद उसने फिर से उस आदमी को पकड़ लिया, अपनी बंदूक को उसके सामने धकेल दिया ताकि वह आदमी आगे की ओर बढ़े। तक दूर झाड़ियों से अचानक एक पत्थर आया और सटीक रूप से उस समुद्री डाकू की कनपटी पर जा लगा। एक खूनी छेद बनाया गया था, सीधे उसे मार डाला। जल्दी से उस झाड़ी की पत्तियां और शाखाएं हिलने लगीं जैसे किसी आदमी का सिलहुट चमक उठा हो। समुद्री लुटेरों के बीच में इंगेलुंड, जिसने पाया कि एक और आदमी मारा गया था, चौंका नहीं क्योंकि वह जोर से चिल्लाया, आप सभी बहुत सतर्क रहें, सावधान रहें कि दुश्मन के चुपके से किए गए हमले में फिर से न फंस जाएं। अगर उन कमीनों ने फिर से हमला करने और हमारे एक भाई को मारने की हिम्मत की तो बस एक नागरिक को मार डालो। टकराना। बुरी तरह से पीटे गए व्यक्ति के सिर में गोली लगने की आवाज आई, जिसे इंगेलैंड ने सिर में मार दिया और उसकी मौके पर ही मौत हो गई। इंगेलैंड के शब्दों को सुनकर अन्य नौ नागरिकों के दिलों में निराशा और निराशा भर गई। वे जानते थे कि वे मृत के समान अच्छे थे। यह स्थान युद्ध का मैदान था, न कि समाज के नियम और कानून के अधीन। इस नारकीय जगह में कभी भी इंसान की मौत हो सकती है। झाड़ झंखाड़ के बीच छिपकर धनुष की पलकें यह सुनकर झुक गईं। उसके अंदर कातिलाना इरादा गाढ़ा होता जा रहा था। उसने अभी अभी इंग्लैंड की पहचान की है। यह वह व्यक्ति था जिसने ब्लडफिश पायरेट्स के नेता की गोली मारकर हत्या कर दी थी, डफस्की, ब्लडफिश पायरेट्स के दूसरे नेता। इंग्लैंड, यह हरामी निर्दयी और निर्दयी है, वह मारा जाने वाला पहला व्यक्ति होना चाहिए। अन्य समुद्री डाकू सदस्य अपने नेताओं के बिना एक बार में ही गिर जाएंगे। हालांकि समस्या वहां के शेष नौ नागरिकों की है। धनुष ने एक पल के लिए सोचा और बेहोश होकर महसूस किया कि स्थिति कुछ पेचीदा है। अंधेरी रात की अंधेरी चांदनी में धनुष भूत की तरह चुपचाप चला गया और जल्द ही एक अंधेरी एकांत झाड़ी में दिखाई दिया। उसने एक सैटेलाइट फोन निकाला और फिर वुल्फ हेड को फोन किया। समुद्री डाकू हमें धमकी देने के लिए बंधकों का उपयोग कर रहे हैं। बंधकों की सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए हम सभी समुद्री लुटेरों से कैसे छुटकारा पा सकते हैं? धनुष फुसफुसाया। यह हासिल करना बहुत मुश्किल है जब तक कि हम इंतजार न करें और पीछे हटें। रुको और पीछे हटो, धनुष कुछ हैरान हुआ। जब तक वे द्वीप पर हैं और बंदियों को पकड़ रहे हैं, हम कुछ भी हासिल नहीं कर सकते हैं अगर हम उन्हें मारना चाहते हैं और बंधकों की सुरक्षा सुनिश्चित करना चाहते हैं।
जब तक वे जहाज़ पर चढ़कर रवाना नहीं हो जाते, तभी हम उनके जहाज़ में घुस सकते हैं और उनकी हत्या कर सकते हैं, वुल्फ हेड ने कहा। आपने जो प्रस्तावित किया वह भी एक समाधान है। लेकिन अगर वे जहाज़ पर चढ़ते हैं तो हमारे लिए यह बहुत मुश्किल होगा कि हमें देखे बिना उनकी हत्या करने के लिए जहाज़ में फिसल जाएँ। साथ ही, हमें इस ब्लडफिश पायरेट्स के दूसरे नेता को जल्द से जल्द खत्म करना होगा। अन्यथा, उनके पास अभी भी एक रीढ़ होगी, जिससे हमें उनकी हत्या करने में बहुत कठिनाई होगी, धनुष ने कहा। वोल्फ हेड कुछ सेकंड के लिए चुप रहा और फिर धीरे से बोला, फिर मैं इस इंग्लैंड को मार डालूँगा। नहीं, मेरे लिए उसे मारना बहुत आसान है, लेकिन मुझे डर है कि अगर मैं उसे हड़बड़ी में मारूँगा तो वे बंधक मारे जाएँगे, धनुष ने कहा। मैंने शेष समुद्री लुटेरों का अवलोकन किया है। उनके पास अब कुल इकसठ लोग बचे हैं। यदि हम सभी एक रणनीतिक इलाके में समन्वय और उन पर घात लगाकर हमला करते हैं तो हम उनकी आधी से अधिक संख्या को मारने में सक्षम होंगे। इसके अलावा, हमें अपने चार लोगों को विशेष रूप से उन समुद्री लुटेरों का निरीक्षण करने के लिए पहरे पर रखने की आवश्यकता है। उनमें से जो कोई भी बंधकों को सबसे आगे गोली मारता है, उन्हें उन्हें पहले ही मार देना चाहिए। हालाँकि मैं गारंटी नहीं दे सकता कि सभी बंधक बच जाएँगे, हालाँकि वुल्फ हेड ने कहा। धनुष ने मन ही मन वुल्फ हेड के प्रस्ताव का विश्लेषण किया। अगर उसने उन समुद्री लुटेरों को छोड़ दिया तो शेष नौ बंधकों के मारे जाने की बहुत संभावना है। लेकिन अगर वह नौ ड्रैगन द्वीप पर हत्या और बचाव जारी रखता है तो कुछ बंधकों की शायद मृत्यु हो जाएगी। सारी स्थिति को नाप तौलकर धनुष ने अपना मन बना लिया और भारी स्वर में कहा, हम आपके सुझाव के अनुसार करेंगे। इन समुद्री लुटेरों को मारना अपने आप में एक जोखिम भरा और खतरनाक कार्य है और मरना एक संभावना भी है। हम अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करेंगे, भले ही वे बंधक खतरनाक स्थितियों में हों। फोन काटने के बाद धनुष ने लुटेरों की दिशा को आगे बढ़ते हुए देखा। वह तेज हवा या बिजली की चिंगारी की तरह किनारे से चक्कर लगाता था। चार से पांच मिनट के बाद वह वुल्फ हेड और दूसरों के छिपने की जगह के पास पहुंचा। क्या आपने अवन और अवु को सूचित किया है? धनुष ने अपने आदमी द्वारा दी गई दूरबीन ली और फुसफुसाया। उन्हें सूचित कर दिया गया है और जल्द ही यहाँ होना चाहिए, वुल्फ हेड ने कहा। जवाब में सिर हिलाते हुए धनुष ने दूरबीन का उपयोग यह देखने के लिए किया कि समुद्री डाकू शेष नौ बंधकों को पकड़े हुए हैं और इस दिशा की ओर चल रहे हैं। इस समय वे डरे हुए लग रहे थे और लगातार अपनी बंदूकों की नली को इधर उधर घुमा रहे थे। बॉस, उनकी गति को देखते हुए उन्हें हमारे स्थान पर आने में लगभग चार मिनट लगने चाहिए। क्या आप इस जगह को घात लगाने की जगह बनाने की सोच रहे हैं? वुल्फ हेड ने कानाफूसी में पूछा। आसपास को देखते हुए धनुष ने सिर हिलाया, हाँ। हालाँकि हम झुकाव के कारण एक नुकसानदेह स्थिति में हैं, हमारे ट्रैक पूरी तरह से छिपे हुए हैं। जब तक वे दोनों तरफ के शिलाखंडों पर नहीं चढ़ेंगे, वे हमें नहीं ढूंढ पाएंगे। इसके अलावा हमें उनके आने से पहले गोली नहीं चलानी चाहिए और हम गलती से सबसे आगे बंधकों को चोट नहीं पहुंचा सकते। इसलिए हमें उनके पीछे से गोली मारने तक इंतजार करना चाहिए। बॉस, मुझे लगता है कि यह बिल्कुल सही नहीं है। हमें यहाँ कुछ लोगों को रखना चाहिए, जबकि बाकी लोगों को पीछे की ओर घेरना चाहिए। लेकिन यहाँ जो चार आदमी रह रहे हैं, उनका मुख्य उद्देश्य उन समुद्री लुटेरों पर नजर रखना है जो बंधकों के बहुत करीब हैं और उन्हें स्वतंत्र रूप से मार सकते हैं।
अगर उन्हें पता चलता है कि उनकी नाक बंधकों को निशाना बना रही है तो वे उन्हें तुरंत गोली मार देंगे, वुल्फ हेड ने कहा। ठीक है, धनुष ने सोच विचार कर सीधे ही इसकी स्वीकृति दे दी। उन्हें सैन्य रणनीति और युद्ध की योजना तैयार करने का ज्ञान नहीं था। लेकिन वुल्फ हेड कभी देश के विशेष बलों का शीर्ष अधिकारी था और उसने कई मिशन किए थे और कई युद्ध योजनाओं को स्वयं तैयार किया था। इस प्रकार उनकी राय काम करने लायक थी। कुछ ही समय बाद मो भाई भी जल्दी से आ गए और वुल्फ हेड के विचार को सुनकर सिर हिलाया। एवेन आवो आप दोनों वुल्फ हेड और वांग मिन के साथ मिलकर काम करेंगे। आपका मुख्य उद्देश्य उन समुद्री लुटेरों को मारना है जो बंधकों के करीब हैं। मैं पहले इंग्लैंड को मारूँगा जबकि बाकी अन्य समुद्री लुटेरों को जितनी जल्दी हो सके मार देंगे। हमें तेज, निर्मम और सटीक होना चाहिए। यदि कोई समुद्री लुटेरा भाग जाता है तो आपको उसका पीछा करने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि पहले अधिकांश समुद्री लुटेरों को मारें, धनुष ने कहा। कोई बात नहीं, सभी ने सिर हिलाया। समय उड़ गया। अवन, आवो और दूसरों के घात बिंदु से लगभग सौ मीटर की दूरी पर थे। उनके पीछे धनुष अपने पाँच आदमियों के साथ चुपचाप चल रहा था। सबसे आगे समुद्री डाकुओं से दूरी केवल 40 से 50 मीटर की दूरी पर थी। धनुष ने कानाफूसी में आदेश दिया, अपने आप को छुपा कर रखें और जितना हो सके उनके करीब जाएँ। एक मिनट बाद धनुष एक बड़े पेड़ पर चढ़ गया और शाखाओं और पत्तों में से देखने लगा। समुद्री डाकू लगभग 20 से 30 मीटर की दूरी पर थे क्योंकि उनकी दृष्टि उन पर बह गई और फिर अंत में इंग्लैंड पर बंद हो गई, जिससे उनका थूथन उस पर निशाना लगा। टकराना। इंग्लैंड के सिर के पीछे एक खूनी छेद के रूप में एक बंदूक की आवाज़ सुनाई दी थी। धनुष की दिशा को देखने के लिए मुश्किल से अपना सिर घुमाते ही उसकी आँखें चौड़ी हो गईं। होश खोने के कारण उसकी दृष्टि धुंधली हो गई और मौके पर ही उसकी मौत हो गई। Bang bang bang. चूहा तात तात। आग की लपटों के अंदर और बाहर फटने से तेज गोलाबारी हुई। बारिश की बूंदों के रूप में गोलियाँ बरसीं, समुद्री लुटेरों की ओर निशाना लगाते हुए, जबकि सबमशीन गन के शॉट भी समुद्री डाकुओं के दोनों ओर से भौंकने लगे। रू आ एक समुद्री डाकू जो मौत से डर गया था, तेज़ी से चिल्लाया क्योंकि उसने खुद को गोलियों से बचाने के लिए पास की झाड़ी में गोली मार दी थी। दुर्भाग्य से उस पर दुर्भाग्य का साया मंडरा रहा था क्योंकि एक गोली उसके सिर में छेद कर गई और अंत में वह घास के मोटे टुकड़ों पर निश्चल होकर गिर पड़ा। साठ से अधिक समुद्री लुटेरों में से, जिन्हें गोली मार दी गई थी, को छोड़कर सभी हर दिशा में भाग गए। उनके पास वह क्षमता और प्रतिक्रिया नहीं थी जो एक नियमित सेना के पास होती थी, न ही उनके पास बहादुरी और निडर होने का गौरव था। वे समुद्री लुटेरे लुटेरे और ठग थे जो पैसे और लाभ के लिए अपनी आत्मा को भी धोखा दे सकते थे। जब वे शक्तिशाली थे तो वे दूसरों को बेरहमी से धमकाते और मारते थे, लेकिन अधिक शक्तिशाली और शातिर दुश्मनों के सामने वे डर जाते थे और भाग जाते थे। आधे मिनट के बाद हर जगह लाशों को छोड़कर केवल सात या आठ समुद्री लुटेरे बचे थे जो जल्दी से सड़क के किनारे झाड़ियों में भाग गए। बाकी सभी की भयानक मौत हुई। लेकिन समुद्री लुटेरों के जवाबी हमले के दौरान नौ बंधकों में से चार की गोली मारकर हत्या कर दी गई, साथ ही दो घायल हो गए। धनुष शवों के बीच में घुस गया और क्षेत्र को कवर करने के लिए अपनी आध्यात्मिक भावना को मुक्त कर दिया। Bang bang.
जैसे ही उसकी उंगलियों ने ट्रिगर खींचा, उसने चार या पाँच गंभीर रूप से घायल समुद्री लुटेरों को सीधे गोली मार दी और मार डाला, जो सीधे नहीं मारे गए थे और मृत होने का नाटक कर रहे थे। धनुष ने अपनी आध्यात्मिक भावना को वापस लेते हुए ज़मीन पर भयभीत बंधकों को देखा और गहरी आवाज़ में पूछा, बताओ तुम कौन हो? एक सफ़ेद बालों वाला कोकेशियान व्यक्ति, जिसके पैर में चोट लगी थी और वह ज़मीन पर गिरा हुआ था, ने जवाब दिया, हम सदर्न बर्ड आइलैंड के निवासी हैं, जिन्हें पकड़ लिया गया और उनके द्वारा बंदी बना लिया गया। तुम लोग कौन हो? मैं इस द्वीप का मालिक हूँ, धनुष ने कहा। आप झूठ बोलते हैं। इस द्वीप के मालिक जेम्स जेम्स बॉन्ड हैं। मैंने एक बार यहाँ की इमारतें बनाने में उनकी मदद की थी। वह एक अच्छा अमीर आदमी है, कोकेशियान आदमी ने अपना सिर हिलाते हुए कहा। मुझे मत बताओ कि तुम नहीं जानते कि उसने इस द्वीप को बेच दिया है। मैं वह हूँ जिसने इस द्वीप को खरीदा है। बाद में याद रखना, मेरा चीनी नाम धनुष है और मैं इस जगह का मालिक हूँ, धनुष ने हल्के से कहा। उस आदमी ने अपनी लार को निगल लिया और थोड़ा विस्मय में बोला, मैं तुम्हारा नाम याद रखूँगा। धनुष ने सिर हिलाया और फिर वुल्फ हेड और उसके आदमियों से कहा, तुम दोनों यहाँ रहो और उनके घावों की मरहम पट्टी करो। बाकी लोग पीछा करेंगे और बाकी समुद्री लुटेरों को मार देंगे। उन्हें पूरी तरह से या अधिक से अधिक मारने के लिए याद रखें। यदि वे बहुत तेज दौड़ते हैं और आप उन्हें नहीं ढूंढ पाते हैं तो उन्हें रहने दें। संक्षेप में, मैं भोर से पहले नौ ड्रैगन द्वीप पर कोई समुद्री डाकू नहीं चाहता। Roger that boss. Wolf head ने दो आदमियों को बाकी लोगों के रूप में दिखाया और फिर जंगल की पहाड़ियों की ओर दौड़ पड़े। लेकिन लुटेरों का पीछा करने के लिए मो अवेन और मो आबू जंगल में घुस गए। फिर धनुष ने सदर्न बर्ड आइलैंड के निवासियों की ओर देखा और शांति से कहा, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है। मैं इस जगह का मालिक हूँ और इन शातिर समुद्री लुटेरों में से नहीं। मैं न केवल आपकी सुरक्षा की गारंटी लूँगा, मैं इस द्वीप से आपके सुरक्षित प्रस्थान को भी सुनिश्चित करूँगा। अभी के लिए मुझे आपको हमारे साथ महल में लौटने के लिए परेशान करना होगा। तब मैं कुछ लोगों को भेजूँगा जो कल तुम्हारे आराम करने के बाद तुम्हें दक्षिणी बर्ड द्वीप वापस ले जाएँगे। धन्यवाद। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यह सुनते ही पाँचों लोग तुरंत खुश हो गए। एस्ट्रिस्क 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 एस्ट्रिस्क। महल के अंदर दक्षिणी बर्ड द्वीप के सौ से अधिक निवासियों को एक विशाल हॉल में बाँध कर बंद कर दिया गया था। उनमें से हर एक के चेहरे पर घबराहट के भाव थे और वे सख्त संघर्ष कर रहे थे। उनमें से एक सौ से अधिक में से केवल छह पुरुष थे और बाकी महिलाएँ थीं, जिनमें ज़्यादातर सुंदर युवतियाँ थीं। इन महिलाओं, उनमें से कई ने ऐसे कपड़े पहने थे जो उनके फिगर को कवर करने में असमर्थ थे और ज़ाहिर तौर पर उन्हें गंभीर दुर्व्यवहार का सामना करना पड़ा था। मेयर ओशिमा, आपको तेज़ी से एक समाधान खोजना होगा। अगर हम बच नहीं सके तो हम सब यहीं मर जाएँगे। उसकी आँखों में घबराहट भरते हुए थोड़ी मोटी औरत जल्दी से चिंता और बेचैनी के लहजे में बोली। उनके सामने सदर्न बर्ड आइलैंड की मेयर कावासाकी ओशिमा थीं।
दक्षिणी बर्ड द्वीप मूल रूप से एक छोटा सा क्षेत्र था और ज़मीन पर उच्चतम बिंदु समुद्र तल से 10 मीटर ऊपर भी नहीं था। हालाँकि कुछ साल पहले भूकंप के कारण दक्षिणी बर्ड द्वीप की सतह के स्तर में वृद्धि के कारण क्षेत्र भी दो या तीन गुना बढ़ गया। तब से कई अप्रवासियों ने इस द्वीप पर अपना घर बसाया था। पूरे दक्षिणी बर्ड द्वीप में केवल एक छोटा सा शहर था जिसकी कुल आबादी एक हज़ार से अधिक नहीं थी। क्योंकि कावासाकी ओशिमा का वहाँ उच्च दर्जा था, इसलिए सभी ने उन्हें मेयर के रूप में वोट दिया। वास्तव में वह जापान सरकार के अधिकार क्षेत्र में महापौर थे। आखिरकार दक्षिणी बर्ड द्वीप के आसपास के कई हज़ार किलोमीटर और वहाँ के दर्जनों द्वीप जापान के अधिकार क्षेत्र में थे। वह पहले से ही अपने चालीस से अधिक था और इसने कावासाकी ओशिमा के पुराने राज्य को धोखा नहीं दिया। उसने अपने शरीर पर लगी रस्सियों को तोड़ने के प्रयास में बहुत संघर्ष किया, लेकिन उसके व्यर्थ प्रयासों का कोई परिणाम नहीं निकला। उन समुद्री लुटेरों का बांधने और बांधने का कौशल वास्तव में उत्कृष्ट था। उसने आधे घंटे तक कड़ी मेहनत की, फिर भी उसके ढीले होने का कोई निशान नहीं था। समय बीतता गया और हॉल में सौ से अधिक लोग और अधिक हताश होने लगे। नाइन ड्रैगन द्वीप के अस्तित्व को जानने वाले कुछ लोगों को छोड़कर बाकी लोगों ने इस जगह के बारे में कभी सुना भी नहीं था। इस तरह के विदेशी वातावरण, क्रूर समुद्री डाकू और समय समय पर गोलियों की आवाज़ के साथ मिलकर यह ऐसा था जैसे कि एक ताओवादी जादू टोना उन्हें उनकी मृत्यु के लिए जल्दी कर रहा था और उन्हें डरा रहा था। कोने में यी लियान्यान ने पहले ही उस रस्सी को तोड़ दिया था जिससे उसके हाथ उसकी पीठ के पीछे बंधे थे। हालाँकि वह अभी तक नहीं उठी और यहाँ तक कि उसे वापस कोने में धकेल दिया और उसी मुद्रा को बनाए रखा। लेकिन उसके हाथ ने फोल्डिंग फ्रूट नाइफ को कसकर पकड़ रखा था। वह समुद्र से प्यार करती थी और उसने शंघाई से दक्षिणी बर्ड द्वीप की यात्रा के लिए अपनी गर्मी की छुट्टी का उपयोग किया। रीति रिवाजों का स्वाद चखते हुए और वहाँ के खूबसूरत वातावरण को देखते हुए यहाँ तक कि एकमात्र होटल जहाँ वह रुकी थी, वह समुद्र के सामने था। यह ऐसा था जैसे हर जगह खिले हुए फूलों के साथ एक गर्म पानी का झरना हो। दुर्भाग्य से दक्षिणी बर्ड द्वीप में आधे महीने से अधिक समय तक रहने के बाद जब वह दक्षिणी बर्ड द्वीप के पास अन्य द्वीपों पर जाने वाली थी तो द्वीप में घुसने वाले समुद्री डाकू ने अपनी लूट शुरू कर दी थी। सिचुआन ओपेरा परिवार में उसके जीवन के लिए धन्यवाद, जिसके पास पीढ़ियों के लिए जादुई बदलती उपस्थिति तकनीक थी, इसलिए जब समुद्री डाकू उस पर ध्यान नहीं दे रहे थे तो उसने जल्दबाजी में अपने रूप को बदलने के लिए लाए गए सौंदर्य प्रसाधनों का उपयोग किया। उसके पास वास्तव में एक सुंदर चेहरा था, लेकिन उसके प्रयासों के परिणामस्वरूप वह बेहद कुरूप लग रही थी। यह ठीक इसी वजह से था कि वह भाग्यशाली थी कि वह उन समुद्री लुटेरों की गालियों और तबाही से बच पाई और कुछ अन्य लोगों के साथ बंद कर दी गई। हर कोई कृपया एक समाधान के बारे में सोचो। हम बच सकते हैं, भले ही केवल एक व्यक्ति ने अपनी रस्सी खोली हो। कावासाकी ओशिमा बेचैन था क्योंकि उसे बहुत पसीना आ रहा था। आधे मिनट के बाद किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। कोई नहीं उठा। ये लियानियन के हाव भाव लगातार बदलते रहे। वह नहीं जानती थी कि बाहर अभी भी समुद्री डाकू हैं या नहीं। यदि वे अभी भी वहाँ थे और उन्हें पता चला कि वह अपनी रस्सी को खोलने वाली पहली महिला थी तो वे शायद उसे मार डालेंगे। ये क्या करूँ? उसके अंतरतम हृदय के भीतर एक भयंकर युद्ध शुरू हो गया, जिससे उसकी अभिव्यक्ति लगातार बदल रही थी। मुझे परवाह किए बिना आगे बढ़ना होगा।
यहाँ तक कि अगर बचने की बहुत कम संभावना है तो मुझे इसे पकड़ना चाहिए। खुद को मौत के घाट उतारने और कुछ न करने के बजाय अभिनय करना बेहतर है। आखिरकार ही लियानियान की आँखों में एक दृढ़ अभिव्यक्ति दिखाई दी क्योंकि उसने अपने शरीर से रस्सियों को हटा दिया और अचानक खड़ी हो गई। टकराना। गोली चलने की दबी आवाज़ सुनाई दी। ये लियानियान का चेहरा बहुत बदल गया। उसने तुरंत अनुमान लगाया कि किसी ने हॉल के दरवाजे पर ताला लगा दिया है। लगभग एक झटके में वह फर्श पर बैठ गई, रस्सियों को पकड़ने के लिए छटपटा रही थी और लापरवाही से उसे अपने शरीर के चारों ओर लपेट लिया। अगले ही पल हॉल का दरवाज़ा रौंद कर खुल गया क्योंकि कैजुअल पोशाक में सबमशीन गन के साथ कई लोग हॉल में घुस गए। अंदर का हाल देखकर उन्होंने फ़ौरन अपने मुँह से अंदर मौजूद लोगों पर निशाना साधा। बंधक यहाँ हैं, बॉस, एक आदमी ने अपना सिर घुमाया और बाहर की ओर चिल्लाया। धनुष की आकृति दरवाजे पर दिखाई दी क्योंकि उसकी आँखें हॉल में भीड़ की ओर बह रही थीं और उसकी आँखों में क्रोध भरा हुआ था। इन बंधकों में अधिकांश महिलाएँ थीं, जिनमें से अधिकांश बहुत ही दयनीय और शर्मनाक स्थिति में थीं और ज़ाहिर तौर पर उनके साथ बलात्कार किया गया था और उन्हें तबाह कर दिया गया था। कोने में यी लियानियान की आँखें तुरंत उसकी आँखों में एक उन्मादपूर्ण अभिव्यक्ति के साथ चौड़ी आँखों से घूरने लगीं। वह बड़ा आदमी जो सिर्फ़ बोलता था वह न तो अंग्रेज़ी या जापानी का उपयोग कर रहा था। यह शुद्ध मंदारिन थी। मंदारिन? क्या वे चीन से हैं? उसकी साँसें तेज हो गईं। अपने दिल को दृढ़ करने के बाद वह तुरंत खड़ी हो गई और चिल्लाई, अरे, मैं चीनी हूँ और तुम हो। ये लियानियान के बेहद बदसूरत बदले हुए चेहरे को देखकर धनुष दंग रह गया और उसने पाया कि उसके कपड़े अभी भी बरकरार थे और उसके चेहरे पर केवल कुछ खरोंचें थीं। वह तुरंत उसके पास गया और कहा, हाँ, हम चीनी हैं। मुझे उम्मीद नहीं थी कि इन लुटेरों ने हमारे एक साथी देशवासी का भी अपहरण कर लिया है। आपका क्या नाम है? ये लियानियन। आप कैसे पकड़े गए? धनुष से पूछा। मैं सीईटी के बाद अपनी गर्मी की छुट्टी का उपयोग करते हुए इस जगह का दौरा कर रहा था। अंततः मुझे पकड़ लिया गया और उनके साथ यहाँ ले जाया गया, ये लियानियान ने कहा। धनुष ने अपना सिर हिलाया और आह भरी, तुम्हारी किस्मत अच्छी नहीं है, लेकिन बुरी भी नहीं है। बधाई हो। अब तुम फ्री हो। सबमशीन बंदूकों वाले कई लोगों ने अपनी नाक नीचे कर ली और बंधकों को खोलना शुरू कर दिया। सबके खड़े होने के बाद कावासाकी ओशिमा उत्साह से भरे चेहरे के साथ धनुष के सामने आई और फिर सम्मानपूर्वक कहा, नमस्कार, मैं कावासाकी ओशिमा हूँ। हमें बचाने के लिए धन्यवाद। आप हमारे रक्षक और मुक्तिदाता हैं, हम आपको याद रखेंगे। धनुष ने अपनी भौहें सिकोड़ी और हल्के से पूछा, तुम सब जापानी हो? हाँ, कावासाकी ओशिमा ने कहा। तो पहले आराम कर लो। भोर होते ही मैं तुम्हें वापस ले जाने के लिए कुछ लोगों को भेजूँगा। साथ ही मुझे उम्मीद है कि यहाँ जो कुछ हुआ उसे आप फैलाएँगे नहीं, धनुष ने कहा। प्रिय महोदय, हमें इस दयालुता के कार्य को प्रचारित करने के लिए अपनी पूरी कोशिश करनी चाहिए। आखिरकार आपने उन समुद्री लुटेरों को खदेड़ दिया और आप हमारे हीरो भी हैं।
यह तभी सही है जब दुनिया भर में हर कोई आपके वीरतापूर्ण कार्यों को जाने, कावासाकी ओशिमा ने कहा। धनुष ने उदासीनता से उसकी ओर देखा और हल्के से कहा, हम कोई नायक नहीं हैं और न ही हमें आपको बचाने की आवश्यकता थी। यह सिर्फ इतना है कि मैंने इस द्वीप को खरीदा है, जबकि उन समुद्री लुटेरों ने इस पर कब्जा कर लिया था, इसलिए हमें उन्हें खदेड़ना जरूरी था। इसलिए आपको बचाना महज एक गुजरी हुई घटना थी। यह कहने की बात नहीं है कि अगर एक बार यहाँ मामला फैल गया तो यह हमारे लिए केवल बहुत सारी परेशानियां लेकर आएगा। बचाए गए सौ से अधिक लोगों ने एक दूसरे को देखा। उन्हें समझ नहीं आया कि धनुष क्या कह रहा है। हालांकि धनुष ही था जिसने उनकी जान बचाई, वे उसके लिए मुसीबत नहीं लाना चाहते थे। इसलिए उन्होंने वादा किया कि इस स्थान पर जो कुछ भी हुआ उसे प्रकट नहीं करेंगे। निश्चित रूप से उनमें से अधिकांश शुरुआत में महिलाएं थीं। इसलिए धनुष के मामले को गोपनीय रखने के अनुरोध से स्वाभाविक रूप से वे बहुत संतुष्ट थे। आखिरकार समुद्री डाकुओं द्वारा उनका उल्लंघन किया गया, जो उनकी प्रतिष्ठा के लिए गंभीर रूप से हानिकारक था। धनुष ने गहरी आवाज में कहा, वैसे भी बाहर यह विशेष रूप से सुरक्षित नहीं है। कुछ जलदस्यु भाग निकले हैं और मैं इस बात की गारंटी नहीं दे सकता कि वे अपने साथियों का बदला लेने के लिए यहाँ दोबारा चुपके से नहीं आएंगे। इस प्रकार आपको यहाँ तब तक रहना होगा जब तक कि हम यह सुनिश्चित न कर लें कि बाकी सभी समुद्री लुटेरे चले गए हैं। ठीक है, धन्यवाद। धनुष ने अपना सिर हिलाया और जाने के लिए तैयार हो गया क्योंकि यी लियानियन ने तेजी से दौड़कर उसकी बाह पकड़ ली। उसने फिर अपना सिर हिलाया और कहा, मैं यहाँ नहीं रहना चाहती। मैं आपके साथ जा सकता हूँ। आप यहाँ केवल चीनी हैं? एक क्षण की हिचकिचाहट के बाद धनुष ने पूछा। वहां सिर्फ मैं हूं, यी लियानियान ने सिर हिलाते हुए कहा। तब आओ। उम्मीद है कि बाहर का दृश्य आपको बहुत ज्यादा नहीं डराएगा, धनुष ने कहा। हॉल से बाहर निकलने के बाद धनुष ने अपने कई आदमियों से कहा जो अभी अभी बाहर आए थे, सभी शवों को ढेर कर दो और फिर वुल्फ हेड और अन्य लोगों के वापस आने की प्रतीक्षा करो। हाँ, यह सुनते ही कई लोग तुरंत तितर बितर हो गए। आधे घंटे बाद वुल्फ हेड, मो बंधु और अन्य लोग वापस आए और छह शवों को साथ लाए। लाशों को महल के बाहर चौराहे पर फेंकने के बाद वुल्फ हेड ने सम्मानपूर्वक कहा, बॉस, हमने केवल छह को पकड़ा है, उनमें से कुछ बच गए हैं। उनके पकड़े जाने के बाद हमने पाया कि वे कई समुद्री लुटेरे लंबे समय से जहाज से जा चुके थे। धनुष ने सिर हिलाया, चूंकि वे बच गए हैं, इसे केवल उनका सौभाग्य माने। वैसे भी सभी लाशों को ढेर करो। उन्हें जलाने के बाद हम महल को साफ कर देंगे। हाँ, वुल्फ हेड ने सम्मानपूर्वक उत्तर दिया। धनुष ने फिर मो अवेन की ओर देखा और कहा, सुबह होने के बाद कुछ लोगों को ले जाओ और उन नागरिक बंदियों को सदर्न बर्ड द्वीप तक ले जाओ। आपके वहां पहुंचने के बाद उन्हें यह सब गोपनीय रखने की चेतावनी दें। समझा, मो अवेन ने सिर हिलाकर जवाब दिया। भयंकर और तीव्र रात की लड़ाई के बाद 200 से अधिक समुद्री लुटेरों में से केवल कुछ ही भाग निकले क्योंकि अन्य सभी यहां मारे गए, जिससे धनुष जीत से संतुष्ट हो गया। उनके किसी भी आदमी की मृत्यु नहीं हुई और केवल कुछ ही घायल हुए।
हालाँकि बंदूक की लड़ाई के कारण महल को नुकसान कम नहीं था। हालाँकि चूँकि धनुष ने जगह को फिर से बनाने की योजना बनाई थी, इसलिए उन्होंने इसे गंभीरता से नहीं लिया। मो आओ के साथ उसके साथ उसने पूरे महल का दौरा किया और संतोष के साथ महल के बाहर चौक पर लौटने से पहले कई घंटों तक टहलता रहा। ये लियानयान जो धनुष का पीछा कर रही थी, ने उससे कई बार सवाल पूछने की कोशिश की, फिर भी धनुष के उत्साह से भरे हुए देखकर उसने अपने सवालों को अंदर ही अंदर दबा दिया। इस समय वह अंत में पूछने में मदद नहीं कर सकी, बिग ब्रदर धनुष, क्या आपने वास्तव में यह द्वीप खरीदा है? हाँ, धनुष हंसे। एक बार फिर उसने पूछा, तुम वास्तव में कौन हो? आप इस तरह के एक अलग द्वीप के साथ क्या करने जा रहे हैं? मेरी जानकारी के अनुसार यहाँ से सदर्न बर्ड आइलैंड तक जाने में शायद 24 घंटे लगेंगे। इसके अलावा अगर आपके पास सटीक समुद्री मार्ग नेविगेशन नहीं है तो इस जगह को ढूंढना बहुत मुश्किल है। क्या आपने ताओ युआनमिंग की पीच ब्लॉसम स्प्रिंग पढ़ी है? धनुष हंसा। ये लियानयान की आँखें चौड़ी हो गईं, अचंभित रह गईं। मैंने किया। यह जूनियर हाई स्कूल की पाठ्यपुस्तकों में विद्या है। तुम्हारा मतलब है तुम यहाँ एक स्वर्ग बनाना चाहते हो? हाँ, मैं यहाँ स्वर्ग बनाना चाहता हूँ, धनुष हंसे। ये लियानयान का मुँह कई बार फड़फड़ाया जब उसने एक अजीब अभिव्यक्ति के साथ कहा, तुम जैसे अमीर पुरुषों के बहुत खास शौक होते हैं, लेकिन तुम्हारे आदमी इतने शक्तिशाली कैसे होंगे? उन्होंने उन क्रूर समुद्री लुटेरों को बिना आंख मारे मार डाला। इसके अलावा उन समुद्री लुटेरों के पास था 200 से अधिक लोग, फिर भी उनमें से कुछ ही बच पाए, जबकि बाकी सभी आपके और आपके लोगों द्वारा मारे गए। क्या यह बहुत अधिक नहीं है? धनुष मंद मंद मुस्कराए, मैं इस प्रश्न का उत्तर नहीं देना चाहता, लेकिन मैं आपको कुछ शब्द मुफ्त में दे सकता हूं। क्या शब्द? हैरान होकर ही लियानयान से पूछा। एक ऐसी मुस्कान देते हुए जो अभी तक किसी के विपरीत नहीं थी, धनुष ने कहा, वास्तव में एक स्मार्ट व्यक्ति वह है जो जानता है कि अज्ञानता का नाटक कैसे करना है, लेकिन जो कुछ भी नहीं जानता फिर भी मामले की तह जानना चाहता है, वह उस कहावत के समान होगा, जिज्ञासा ने बिल्ली को मार डाला। ये लियानयान एक पल के लिए स्तब्ध रह गई और फिर उसने तुरंत अपना सिर नीचे कर लिया और चुप हो गई। एक फीकी मुस्कान छोड़ते हुए धनुष फिर वुल्फ हेड की ओर मुड़े और बोले, मैं तुम्हें पूरे नौ ड्रैगन द्वीप की खोज के लिए दस दिन का समय देता हूँ। मुझे यह सुनिश्चित करना चाहिए कि हमारे अलावा कोई भी इस जगह पर न हो। इसके अलावा मैं वास्तुशिल्प डिजाइन भी तैयार करूंगा और मुख्य भूमि पर लौटने से पहले मेरे साथ सहयोग करने वाली निर्माण कंपनी का फैसला करूंगा। बॉस, मुझे लगता है कि यहाँ के निर्माण काफी अच्छे हैं। आप इसका पुनर्निर्माण क्यों करना चाहते हैं? वुल्फ हेड ने कहा। धनुष ने वुल्फ हेड को नाइन ड्रैगन द्वीप को एक स्वर्गीय धन्य भूमि में बदलने की अपनी योजना के बारे में नहीं बताया, खेती के लिए दुनिया की सबसे उपयुक्त भूमि। भले ही उसने वुल्फ हेड को बताया हो, वह आदमी इसे समझ नहीं पाएगा। नौ ड्रैगन द्वीप पर उतरने के बाद धनुष ने उत्सुकता से महसूस किया कि यहाँ स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक क्यूई की एकाग्रता अन्य स्थानों की तुलना में कम से कम पांच गुना समृद्ध थी। जब कोई गहरी सांस लेता है तो उसका शरीर सहज महसूस करता है।
यदि नाइन ड्रैगन स्पिटिंग पर्ल का गुप्त क्षेत्र पूरी तरह से यहाँ बना होता तो द्वीप में आध्यात्मिक क्यूई की सघनता बाहर की तुलना में एक दर्जन गुना अधिक समृद्ध होती, यहाँ तक कि एक सौ गुना तक भी पहुँच सकती थी। हालाँकि उसने ऐसा करने की हिम्मत नहीं की, क्योंकि अगर इस स्थान पर आध्यात्मिक क्यूई की एकाग्रता बाहरी दुनिया की तुलना में सैकड़ों गुना तक पहुँच जाती तो आम लोग शायद दम घुटने से मर जाते। इतने सारे सवाल मत पूछो। तुम इसे तब समझोगे जब यह स्थान फिर से बन जाएगा। अपना हाथ लहराते हुए और उसे अन्य चीजों में व्यस्त होने का इशारा करते हुए धनुष फिर मुड़ा और चौक के किनारे की ओर बढ़ गया। नीचे की जमीन को देखते हुए उसकी नजर अंत में जंगल और समुद्र तट की सीमा से सटे सौ मीटर चौड़े प्रमुख क्षेत्र पर पड़ी। सूरज उग रहा था। जिस क्षण लाल चमकीला सूर्य उदय हुआ, धनुष स्पष्ट रूप से बैंगनी क्यूई की एक विशाल धारा को आकाश से पृथ्वी की ओर उतरते हुए देख सकता था, क्योंकि यह भूमि के उच्चतम बिंदु तक पहुँचने के लिए फैला हुआ था। सर्वोच्च सम्राट की बैंगनी क्यूई। सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई का पृथ्वी पर प्रकट होना कैसे संभव है? धनुष का शरीर बुरी तरह कांप उठा और उसकी आँखों से एक हैरान कर देने वाला भाव फूट पड़ा। किसी को पता होना चाहिए कि सर्वोच्च सम्राट की पर्पल क्यूई अमर दुनिया में पर्पल यांग स्टार डोमेन की सबसे विशिष्ट विशेषता थी। डोमेन में केवल नौ क्षेत्र थे, जिनमें से प्रत्येक में हर साल पर्पल क्यूई की धारा उतरती थी और पर्पल क्यूई की प्रत्येक धारा अमरों के लिए भारी लाभ लाती थी। जब धनुष अमर लोक में थे, तब उन्होंने एक बार बड़ी कीमत चुकाकर सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई की दो धाराएँ प्राप्त की थीं। लेकिन उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि यह भी इस जगह मौजूद होगा। अगर मैं सर्वोच्च सम्राट की इस बैंगनी क्यूई को अपने शरीर में शामिल कर सकता हूं तो यह निश्चित रूप से मुझे बहुत लाभ पहुंचाएगा। शायद मैं मांस को मजबूत बनाने के चरण में प्रवेश कर सकूंगा। उत्तेजना। परमानंद। इस वक्त धनुष के मूड को बयां करना काफी मुश्किल था। वह अमर लोक से थोड़े समय के लिए लौटा था और उसकी साधना अभी भी धीमी गति से आगे बढ़ रही थी, इसलिए यदि वह मजबूत होना चाहता था तो उसे शॉर्टकट खोजना था। कुछ मिनट बाद धनुष उस स्थान पर प्रकट हुआ जहां सर्वोच्च सम्राट की बैंगनी क्यूई विलुप्त हो गई थी। जहाज से उतरते समय उन्होंने इस स्थान पर विशेष ध्यान नहीं दिया। इस समय उन्होंने अपनी आध्यात्मिक भावना को मुक्त कर दिया और अपने शिरोबिंदु में अपने स्टार बल की वृद्धि की। उसने तुरंत महसूस किया कि इस स्थान पर आध्यात्मिक क्यूई बहुत पतली थी, फिर भी वह अपने पैरों के नीचे आध्यात्मिक शक्ति के तेज उतार चढ़ाव को महसूस कर सकता था। वो धनुष हक्का बक्का रह गया और अचंभित रह गया, नीचे एक आत्मा का वसंत है। इस खोज ने उन्हें इस हद तक चकित कर दिया कि उनके लिए ठीक होना मुश्किल हो गया था। उन्होंने अनुमान लगाया था कि पूरे नाइन ड्रैगन द्वीप में एक आध्यात्मिक शिरा होनी चाहिए, फिर भी उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि न केवल इस स्थान में एक आध्यात्मिक शिरा है, यहाँ तक कि यहाँ एक आत्मा वसंत भी मौजूद है। आध्यात्मिक शक्ति वाली भूमि का आध्यात्मिक वसंत पर प्रभाव पड़ेगा, जिससे भूमि एक विशाल आध्यात्मिक शक्ति जमा कर लेगी। यदि एक कृषक ऐसी जगह पर अभ्यास करता है तो वह न केवल स्वर्ग और पृथ्वी के बीच आध्यात्मिक क्यूई को अवशोषित करने में सक्षम होगा, बल्कि वह आध्यात्मिक वसंत के भीतर आध्यात्मिक शक्ति को भी आकर्षित कर सकता है, जिसके परिणामस्वरूप आधे प्रयास में परिणाम दोगुना हो जाता है।
एक, क्या अन्य आत्मा के झरने हो सकते हैं? बंदरगाह तक जाने वाली अन्य आठ सड़कों को याद करते हुए धनुष तुरंत बंदरगाह के निकटतम सड़क की ओर लपके। दस मिनट बाद वह वहाँ खड़ा था, अपनी आध्यात्मिक भावना को मुक्त कर रहा था क्योंकि उसकी स्टार फोर्स पागलपन से घूमती थी। इसके तुरंत बाद परमानंद की एक नज़र ने उनके चेहरे को ढक दिया। यह वहाँ था। वह आत्मा वसंत को स्पष्ट रूप से महसूस कर सकता था। क्या ऐसा हो सकता है कि बंदरगाह की नौ सड़कों के सभी अंतिम बिंदुओं पर आत्मा का वसंत हो? इस अद्भुत विचार की पुष्टि के लिए धनुष बिना रुके पूरे नाइन ड्रैगन्स द्वीप का सर्वेक्षण करने लगा। हर बार जब वह किसी दूसरी सड़क पर पहुँचता तो उसके चेहरे पर उत्साह थोड़ा गहरा हो जाता था। जब उसने बंदरगाह की सभी नौ सड़कों का पूरी तरह से सत्यापन कर लिया था तो उसके उत्साहित चेहरे की चमक का ठिकाना न रहा। बंदरगाह की नौ सड़कों के प्रत्येक समापन बिंदु पर एक स्पिरिट स्प्रिंग था। नौ आत्मा स्प्रिंग्स। इन स्पिरिट स्प्रिंग्स के अस्तित्व के साथ धनुष भविष्य में बड़ी संख्या में विशेषज्ञों के अपने प्रशिक्षण को आसानी से देख सकते थे। नाइन ड्रैगन स्पिटिंग पर्ल का गुप्त क्षेत्र बन जाने के बाद भी बड़ी संख्या में लोगों को अमर क्षेत्र के विशेषज्ञों में शामिल करना भी कोई समस्या नहीं होगी। इस जगह के पुनर्निर्माण के लिए सबसे अच्छा समय बनाना ज़रूरी है। एक पल के लिए विचार करने के बाद धनुष ने अचानक विदेशी निर्माण कंपनियों का उपयोग नहीं करने का फैसला किया। उसने जल्दी से एक सैटेलाइट फ़ोन लिया और लॉन्ग झेंगयू का सेल नंबर डायल किया। नमस्कार, लांग झेंगयू बोल रहा हूँ। मैं जिससे बात कर रहा हूँ, लॉन्ग झेंगयू से संबंधित एक गहरी आवाज़ फ़ोन से प्रसारित हुई थी। यह मैं हूँ, धनुष धनुष ने कहा। प्रसिद्ध शहर, लॉन्ग ग्रुप के निदेशक कार्यालय में। एक पल के लिए झेंग्यू चकित हो गया, एक मुस्कान के रूप में तुरंत उसके चेहरे पर दिखाई दिया, धनुष, मैं तुम्हें इन दिनों फ़ोन कर रहा हूँ, लेकिन तुम्हारे माध्यम से प्राप्त करने में असमर्थ था। अभी आप कहाँ हैं? क्या कोई ऐसी चीज़ है जिसके लिए तुम मुझे बुला रहे हो? धनुष से पूछा। यह कोई बड़ी बात नहीं है। मैं सिर्फ़ यह पूछना चाहता हूँ कि क्या आपको औषधीय जड़ी बूटियों की ज़रूरत है। यह आपके द्वारा चू को दी गई जड़ी बूटियों की सूची से भी संबंधित है। मेरे पिताजी कुछ दिन पहले अपने पुराने दोस्त से मिले थे और उनके दोस्त का हाइकिंग प्रांत में औषधीय जड़ी बूटियों का व्यवसाय है। उस समय मैं अपने पिताजी के साथ था और उनसे इस बारे में बात की थी, लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा था कि उनके पास वहाँ इतनी सारी अच्छी चीज़ें होंगी, लॉन्ग झेंगयू हंसा। धनुष ने तुरंत कहा, जितना संभव हो मैं इसे लूँगा। ठीक है। फिर मैं उससे बाद में संपर्क करूँगा। मैं आपको कई अच्छी गुणवत्ता वाली औषधीय जड़ी बूटियाँ देने का वादा करता हूँ। ओह सही। कुछ हो गया है, लांग झेंगयू ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ और यह बहुत महत्वपूर्ण है। हालाँकि मैं वास्तव में आपसे व्यक्तिगत रूप से बात करना चाहता हूँ। लेकिन मैं अभी विदेश में हूँ, इसलिए मैं इसके बारे में केवल फ़ोन पर ही बात कर सकता हूँ, धनुष ने गहरी आवाज़ में कहा। मुझे बताओ, लॉन्ग झेंगयू ने गंभीर लहजे में जवाब दिया। धनुष ने कहा, मैंने विदेशों में एक द्वीप खरीदा है और इसे विकसित करना चाहता हूँ, लेकिन मुझे इसके लिए एक भरोसेमंद और भरोसेमंद निर्माण कंपनी की ज़रूरत है। लोंग झेंगयू के चेहरे पर अभिव्यक्ति का वर्णन करना कठिन था क्योंकि वह व्यंग्यात्मक ढंग से मुस्कुराया और कहा, भाई धनुष, यह संभालने की बात नहीं है। हमारे पास विदेश में कोई निर्माण कंपनी नहीं है और हम विदेशों में विशिष्ट स्थिति के बारे में कुछ नहीं जानते हैं।
क्या आप यहाँ एक कंपनी पंजीकृत कर सकते हैं? सभी निर्माण दल को मुख्य भूमि से लाना बेहतर है। अगर मुझे और पैसे खर्च करने पड़े तो भी ठीक है, धनुष ने कहा। जबरदस्ती मुस्कुराते हुए लॉन्ग झेंगयू ने कहा, यह कोई समस्या नहीं है कि अधिक पैसा खर्च करने से हल हो जाएगा। यदि परियोजना छोटी है तो विदेशों में निर्माण कंपनी को पंजीकृत करना बहुत ही परेशानी भरा है। झेंगयू, तुम गलत हो। मैं जिस द्वीप विकास की बात कर रहा हूं वह निश्चित रूप से कोई छोटी परियोजना नहीं है। मैं इसमें कम से कम 20 बिलियन का निवेश करने जा रहा हूं, धनुष ने गहरी आवाज में कहा। कितना? लॉन्ग झेंगयू अपनी कुर्सी से कूद गया और चिल्लाया, 20 अरब। और यह न्यूनतम अनुमान है। लंबी झेंगयू ने तेजी से सांस ली। 20 अरब से अधिक धन वाली एक बड़ी परियोजना के बारे में उन्होंने देश में कई बार नहीं सुना था। यदि उनका लंबा परिवार इतनी बड़ी परियोजना शुरू कर सकता है, तब भी वे बहुत पैसा कमा सकते हैं, भले ही वे दो या तीन साल तक अन्य परियोजनाओं को लेने में सक्षम न हो। मैं इसे ले जाऊंगा, लॉन्ग झेंगयू थोड़ी लाल आंखों से चिल्लाया। कोई बात नहीं, चूंकि आप इसे करना चाहते हैं, बेहतर होगा कि आप कल मेरे यहाँ आएं। मैं तुम्हें लेने के लिए साइपन में किसी को भेजूंगा, धनुष ने कहा। हालांकि मेरी ओर से थोड़ी चिंता है। अगर हम इसे हल कर सकते हैं तो मैं निर्माण टीम और उपकरणों की व्यवस्था करना भी शुरू कर सकता हूं और आपके द्वीप पर जाने के लिए तैयार हो सकता हूं, लॉन्ग झेंगयू ने जल्दी से कहा। आपको क्या चिंता है? धनुष से पूछा। यह साइपन की स्थिति के बारे में है। मैं उस जगह से और साथ ही सरकार से जुड़ी चीजों से परिचित नहीं हूं, इसलिए परेशानी होगी। दूसरी ओर आपके व्यापक संपर्क हैं। क्या आपके पास कोई भरोसेमंद है जो वहां मेरी मदद कर सकता है? लॉन्ग झेंगयू ने कहा। धनुष एक पल के लिए चुप हो गया और धीरे से बोला, एक होना चाहिए। व्यक्ति कौन है? लॉन्ग झेंगयू ने जल्दी से उसके चेहरे पर थोड़ी खुश अभिव्यक्ति के साथ पूछा। वह मेरे आदमी का दोस्त है और साइपन में काफी शक्तिशाली प्रभाव वाला व्यक्ति लगता है। मैं उससे मदद मांग सकता हूं अगर आपके पास कुछ ऐसा है जिसे आप अपनी ओर से संभाल नहीं सकते हैं, धनुष ने कहा। कोई जांच नहीं। खैर, मैं कल जा रहा हूं। नहीं, मैं आज साइपन के लिए दौड़ता हूं। मुझे बताओ कि वहां तुम्हारे आदमियों से कहाँ मिलना है, लॉन्ग झेंगयू ने गहरी आवाज में कहा। लाओ बे रिजॉर्ट, धनुष ने कहा। फोन रखने के बाद धनुष ने एक पल के लिए सोचा। ऐसा करने के बाद उसे टॉम रेगी के साथ अच्छी बातचीत करने के लिए साइपन जाना होगा। अगर वह आदमी उन्हें इस उद्यम में शामिल करना चाहता था तो वह उसे कुछ लाभ देता था। यह कहने की बात नहीं है कि यदि नौ ड्रैगन द्वीप में पुनर्निर्माण पूरा हो गया था और यह स्थान उसका सर्वोच्च मुख्यालय बन गया तो साइपन की उसकी यात्रा की आवृत्ति बढ़ जाएगी। इस प्रकार आदमी के साथ अच्छे संबंध होना आवश्यक होगा। बिग ब्रदर धनुष। समुद्र तट पर सौ मीटर दूर यी लियानियान, जिसने अपने चेहरे से मेकअप हटा दिया था, अपने पूर्व सुंदर रूप में बदल गई। धनुष ने सैटेलाइट फोन दूर रख दिया और अपने सामने ही लियानियन को देखा। चकित होकर उसने कहा, तुम्हारा चेहरा। यी लियानियन ने हंसते हुए कहा, यह खुद को बदसूरत दिखाने का एक तुच्छ साधन है ताकि उन समुद्री लुटेरों ने मुझे बाहर कर दिया।
धनुष को अचानक एहसास हुआ क्योंकि उसने चुपके से इस लड़की की चतुराई की प्रशंसा की। वैसे भी क्या आपको मुझसे कुछ चाहिए? क्या मैंने अपने आदमियों से नहीं कहा था कि तुम सबको वापस ले चलो? दूसरों को भेज दिया गया है, लेकिन मैं नहीं जाना चाहता। मुझे लगता है कि यह जगह अच्छी है और यहाँ आपके साथ रहना काफी सुरक्षित है, इसलिए मैं यहाँ कुछ समय के लिए रुकना चाहता हूँ, यी लियान्यान ने जल्दी से कहा। हमारा अनुसरण करना आपके लिए अच्छा नहीं है। हम आदमियों का एक समूह हैं, धनुष ने कुटिल मुस्कान के साथ कहा। यह ठीक है, आप अच्छे आदमियों का समूह हैं, इसलिए मैं यहाँ रह सकता हूँ। इसके अलावा आपको खाने की भी जरूरत है, है ना? मैं तुम्हारे लिए खाना बना सकता हूँ। मेरा खाना बनाना भी अच्छा है। मैं कपड़े धोने के साथ साथ सफाई भी कर सकता हूँ। संक्षेप में आप मुझे यहाँ रहने से नहीं चुकेंगे, यी लियान्यान ने कहा। धनुष हंसे बिना नहीं रह सका। ठीक है, चूंकि तुम रहना चाहते हो तो रहो, लेकिन मैं किसी चीज का ध्यान रखने के लिए आज साइपन के लिए नाइन ड्रैगन्स द्वीप छोड़ दूंगा। मुझे डर है कि मैं कुछ दिनों बाद ही वापस आऊंगा। आप साइपन में क्या करने जा रहे हैं? हैरान ही लियान्यान ने पूछा। काम का सामान, धनुष ने कहा। एक पल के लिए झिझकने के बाद उसने पूछा, क्या मैं तुम्हारे साथ जा सकती हूँ? धनुष ने सिर हिलाया, नहीं। यदि आप मेरे साथ साइपन जाना चाहते हैं तो आप मेरे पीछे पीछे नहीं आ सकते। जब मैं अपने मित्र को यहां ला दूं तब तुम उसके साथ जा सकती हो। एक पल के लिए झिझकते हुए उसने फिर कहा, फिर मैं रुकूंगी। मुझे बस एहसास हुआ कि इस द्वीप का पर्यावरण बहुत अच्छा है। इस बात का जिक्र नहीं है कि मैं उस शानदार महल में रह सकता हूं। सच कहूं तो मैंने अपने जीवन में इतना आलीशान महल कभी नहीं देखा। बड़े भाई धनुष, तुम सच में बहुत अमीर हो। अमीर? धनुष के पास अभी जिस चीज की सबसे ज्यादा कमी थी वह थी पैसा। नौ ड्रैगन द्वीप के पुनर्निर्माण के लिए एक भयानक राशि की आवश्यकता थी। फिर भी उनके पास जो राशि थी वह पर्याप्त नहीं थी। इसलिए उसका दिमाग ऐसे विचारों से भरा हुआ था कि जब वह लांग झेंगयू को बुलाएगा तो वह और अधिक कैसे प्राप्त कर सकता है। हालांकि नौ ड्रैगन द्वीप का पुनर्निर्माण एक ऐसी परियोजना नहीं थी जिसे थोड़े समय में पूरा किया जा सके। कुछ समय दिया गया है, उसका मैग्निफिसेंट टैंक कॉर्प संभवतः लाभ कमाना शुरू कर सकता है। वित्तीय सहायता के एक स्थिर प्रवाह के साथ शायद उसे बाद में धन के बारे में चिंता करने की आवश्यकता न हो। तो आपको मेरी क्या जरूरत है? धनुष ने विषय बदलने के लिए कहा। अगर यह भोजन के लिए नहीं है तो क्या? यी लियान्यान ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं तुम्हें नाश्ता खाने के लिए खोजने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मैं तुम्हें कहीं नहीं मिला। दोपहर हो गई है, इसलिए मैंने यहाँ आकर अपनी किस्मत आजमाई। हालांकि कभी नहीं सोचा था कि आप वास्तव में यहाँ होंगे। चलो वापस चलते हैं और फिर नाश्ता करते हैं, धनुष ने सिर हिलाते हुए कहा। इस समय महल में सभी शवों को इकट्ठा करके जला दिया गया था।
जिन लोगों को समुद्री लुटेरों ने पकड़ लिया था, उन्हें वापस भेज दिया गया था जबकि मृतकों को ले जाया गया था। जो चले गए वे कैसे फिर से बसेंगे और वे क्या करना चाहते हैं, यह उन पर निर्भर था। वुल्फ हेड और बाकी लोग पूरी सुबह महल की सफ़ाई कर रहे थे और साथ ही टूटी फूटी चीज़ों से निपट रहे थे। अब यह बहुत साफ़ सुथरा और व्यवस्थित लग रहा था। दोपहर के भोजन के बाद यी लियानियन को देखते हुए, जो जल्दी से टेबलवेयर साफ़ कर रहा था, धनुष ने वुल्फ हेड को एक हाथ का संकेत दिया और फिर दोनों महल के गेट की ओर बढ़ गए। आपका आदेश क्या है, बॉस? मैं साइपन वापस जाने और वहाँ कुछ सामान संभालने के लिए नौ ड्रैगन द्वीप छोड़ने वाला हूँ। तो इस जगह का प्रबंधन आपको करना होगा, धनुष ने कहा। चिंता मत करो, बॉस, वुल्फ हेड ने कहा। अगर वह लड़की यी लियानियान यहाँ रहना चाहती है तो उसे रहने दो और उसकी देखभाल करो। वह कपड़े धोने और खाना बनाने का काम भी करेगी। और जब तक मैं दूर न रहूँ, तब तक तुम्हें पूरे द्वीप की छानबीन करनी है। अगर यहाँ और लोग हैं तो उन्हें तुरंत पकड़े और इसे संभालने के लिए मेरे वापस आने का इंतज़ार करें। यदि नहीं तो आपको पहरे पर रहना होगा। मेरा मानना है कि निर्माण परियोजना टीम के यहाँ आने में कुछ समय लगेगा, धनुष ने कहा। ठीक है। हम यहाँ तैनात रहेंगे, लेकिन पूरे द्वीप की रखवाली करना काफ़ी मुश्किल होगा क्योंकि हमारे पास बहुत कम कर्मचारी हैं, वुल्फ हेड ने कहा। मुझे पता है, मेरे अधीन बहुत कम लोग हैं, धनुष ने आह भरते हुए कहा। वुल्फ हेड का चेहरा झिलमिला उठा और उसने जल्दी से कहा, बॉस, क्या आप लोगों का एक समूह चुनने के लिए मुख्य भूमि पर वापस नहीं जा रहे हैं? यदि ऐसा है तो मैं विशेष बलों के कुछ शक्तिशाली लोगों को जानता हूँ जो पिछले एक या दो वर्षों में सेवानिवृत्त हुए हैं। अगर उन्हें ठीक से प्रशिक्षित किया जाए तो उनकी ताकत में सुधार जारी रह सकता है। धनुष के भाव हिल गए, उनकी तुलना आपसे कैसे की जाती है? उनमें से कुछ मुझसे कमज़ोर नहीं हैं और बाकी मेरी टीम के बराबर हैं, वुल्फ हेड ने कहा। अच्छा फिर आप इस मुद्दे का ध्यान रखेंगे और दूसरों को रक्षा कार्य सौंपेंगे। जिन लोगों को आप यहाँ लाते हैं, अगर वे थोड़े कमज़ोर हैं तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन मुझे अच्छे चरित्र वाले लोगों की ज़रूरत है। साथ ही मैं अपने मातहतों से पूर्ण निष्ठा का अनुरोध करता हूँ। मैं आपको इस बिंदु के बारे में आश्वस्त कर सकता हूँ। लेकिन वेतन के बारे में एक पल के लिए धनुष विचलित दिख रहा था क्योंकि उसने एक अजीब अभिव्यक्ति के साथ वुल्फ हेड का आकार लिया। फिर उन्होंने एक व्यंग्यात्मक मुस्कान दी और कहा, पहली बार जब हम मिले थे, मुझे याद है कि हमने इस मुद्दे पर बात की थी। ऐसा लगता है जैसे मैंने आपको एक पैसा नहीं दिया है है ना? तो ठीक है। मैं तुम बारहों में से प्रत्येक को सालाना पाँच सौ हज़ार का भुगतान करूँगा। जैसा कि आप लाएँगे, उनमें से प्रत्येक को प्रति वर्ष तीन सौ हज़ार का भुगतान किया जाएगा। अगर उनका पहले साल का प्रदर्शन अच्छा रहा है तो उन्हें बताएँ कि दूसरे साल से उनके साथ आपके जैसा व्यवहार होगा। रोजर that wolf head हंसा। मैं 20 मिलियन वापस ले लूँगा जब मैं आपके प्रबंधन के लिए साइपन आऊँगा। पैसे खत्म होने पर आप मुझे कॉल कर सकते हैं।
और अगर कोई उपकरण है जिसे आपको खरीदने की आवश्यकता है तो आप भी मुझे स्वतंत्र रूप से बता सकते हैं और जब तक यह आवश्यक होगा, मैं कोई कसर नहीं छोड़ूँगा, धनुष ने कहा। वुल्फ हेड के चेहरे पर मुस्कान और भी घनी हो गई। उन्होंने अचानक पाया कि धनुष का अनुसरण करना एक बुद्धिमान विकल्प था। उसके बाद के दिन बहुत शानदार और रोमांचक रहे। चाहे वह अपराधियों को मारने में सक्षम हो, समुद्री लुटेरों का वध करने और बंदूकों के नीचे रहने और गोलियों की बारिश करने में सक्षम हो, इसने उसे गर्मजोशी से भरे जीवन को फिर से जीवित करने दिया, जो कभी उसके पास था। और तो और अब उनके पास पर्याप्त धन उपलब्ध है। चिंता मत करो, बॉस। मैं कुलीन योद्धाओं के एक समूह को प्रशिक्षित करने में आपकी सहायता करूँगा। धनुष ने अपना हाथ हिलाया, मुझे सैन्य प्रथा के अनुसार अनुशासन के बारे में कोई समस्या नहीं है, लेकिन मार्शल आर्ट के प्रशिक्षण को छोड़ दें। उसके लिए तुम मो अवेन के प्रबंधन के अधीन होगे। वह काफ़ी मज़बूत और होशियार है, इसलिए मैं उसे इस जगह का प्रबंधन सौंपूँगा। समझा? धनुष की व्यवस्था के संबंध में वुल्फ हेड को स्वयं कोई आपत्ति नहीं थी। उसने मो अवेन की ताकत देखी थी और जानता था कि वह कितना डरावना था। इसलिए वह पूरे मन से आश्वस्त थे। वैसे मैंने आज सुबह द्वीप के चारों ओर ट्रेकिंग की, लेकिन मुझे कोई समुद्री डाकू जहाज़ नहीं मिला। उन जलदस्युओं के जहाज़ कहाँ छोड़े गए हैं? धनुष से पूछा। वुल्फ हेड ने हँसते हुए कहा, उन्होंने अपने जहाजों को बंदरगाह में लंगर नहीं डाला, लेकिन गहरे पानी की खाड़ी के एक निश्चित स्थान पर। जब वे समुद्री डाकू यहाँ आए तो उन्होंने इस डर से यहाँ उतरने की हिम्मत नहीं की कि द्वीप पर खतरे होंगे। हालाँकि हमने इसकी जाँच की है। कुल तीन जहाज़ हैं, जिनमें से एक पुराना युद्धपोत है, जो हमें नहीं पता कि उन्होंने कहाँ से प्राप्त किया। प्रत्येक जहाज़ हथियारों से लैस है। धनुष ने सिर हिलाया, एक समुद्री डाकू के रूप में, कई वर्षों तक एक रहने के लिए और अधिक, ऐसी पूंजी खराब नहीं है। मुझे डर है कि अगर हम समुद्र में उनसे टकरा गए तो उन्हें मारना आसान नहीं होगा। शायद हम भी उनके द्वारा बर्बाद और डूब जाएँगे। हाँ। समुद्री लुटेरों के लिए समुद्र में बिना किसी बाधा के पार करने में सक्षम होने से पता चलता है कि उनके पास राजधानी है। वैसे भी बॉस, जिस क्रूज लाइनर से आप नाइन ड्रैगन्स द्वीप जाते थे, उसका उपयोग अब दक्षिणी बर्ड द्वीप के निवासियों के परिवहन के लिए किया जा रहा है। इसलिए आपके लिए साइपन जाना आसान नहीं होगा क्योंकि समुद्री डाकू जहाज़ का लॉग रास्ता बहुत स्पष्ट है। यदि आप इसे लेते हैं तो मुझे डर है कि गश्ती युद्धपोतों द्वारा हमला किए जाने और डूब जाने के कारण आप साइपन तक नहीं पहुँच पाएँगे। धनुष की भौहें तन गईं। एक पल के लिए झिझकने के बाद उसने फिर धीरे से कहा, क्या आप उन जहाजों को अस्थायी रूप से संशोधित कर सकते हैं? वुल्फ हेड ने अपना सिर हिलाया, यह आसान नहीं होगा। वे अनेक अस्त्र शस्त्रों से सुसज्जित हैं। उन्हें हटाने में कुछ दिन लगेंगे। धनुष ने कुटिल मुस्कान बिखेरते हुए कहा तो भूल जाओ। मैं साइपन जाने से पहले क्रूज लाइनर के वापस आने के लिए दो दिन और इंतज़ार करूँगा। रात में महल के ऊपर धनुष क्रॉसलेग्ड बैठे और चुपचाप खेती की। उसके शरीर में जमा हुआ सितारा बल मज़बूत हो रहा था और वह किसी भी समय मांस को मज़बूत करने के चरण में सफलता हासिल कर सकता था। हालाँकि उसने कितनी भी कोशिश की, वह हमेशा आखिरी बाधा में असफल रहा। वह वहाँ सुबह चार बजे तक था और फिर महल के शीर्ष से बंदरगाह की ओर जाने वाली सड़क के अंतिम बिंदु तक चला गया।
वहाँ वह ठीक स्पिरिट स्प्रिंग पोजीशन पर पालथी मारकर बैठे। कल उन्होंने यहाँ सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई के अस्तित्व को पाया। इसलिए वह कोशिश करना चाहता था और देखना चाहता था कि क्या आज भी ऐसा प्रतीत होता है कि वह उसे आत्मसात कर सके। समय बीतता गया। जब चमकदार लाल सूर्योदय आया और धूप की पहली किरण समुद्र में गिरी, सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई की एक धारा पूर्वी क्षितिज से उतरी और तुरंत धनुष के माथे में समा गई। बूम! पालथी मारकर बैठकर खेती करना धनुष के शरीर को झटका लगा। ऐसा प्रतीत होता था कि उसकी चेतना का समुद्र किसी अदृश्य शक्ति द्वारा विभाजित कर दिया गया हो। कुछ ही समय बाद सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई ने खुद को चेतना के समुद्र में प्रवाहित किया और नीचे की ओर बह गया। एक छोटी दर्जन सांसों के भीतर यह कुछ समय के लिए धनुष के शिरोबिंदु के भीतर परिचालित हो गया था। मुझे दीजिए। धनुष की चेतना शायद ही इस सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई को अपने भीतर समा सके। केवल फाड़ने के प्रयास पर भरोसा करते हुए, केवल तभी यह उसके तानतेन में खींचा गया था। उसके तानतेन के अंदर की सितारा शक्ति लगातार इस सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई के पास पहुँची, इसे लपेटने और परिष्कृत करने का प्रयास किया। हालाँकि सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई ने एक बहुत मज़बूत प्रतिकर्षण बल दिया, क्योंकि इसने बार बार संघर्ष किया और विरोध किया, लगभग कई बार घेरने वाले स्टार बल को तोड़ दिया। धीरे धीरे जैसे कि स्टार फोर्स की उपस्थिति के अनुकूल, संघर्षरत सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई नरम हो गया। अतिक्रमण करने वाली स्टार फोर्स के साथ सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई की धारा एक अंगूठे के आकार की गेंद में सिकुड़ गई। फ्यूज। अपने दांत भींचते हुए धनुष ने अपनी तारा शक्ति को नियंत्रित किया और सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई के इस द्रव्यमान को निचोड़ने के लिए पूरी ताकत लगा दी। दस मिनट से अधिक समय बिताने के बाद स्टार बल और सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई पूरी तरह से संपर्क में आ गए क्योंकि इसका प्रतिकारक बल अंततः समाप्त हो गया और उनके स्टार बल में शामिल हो गया। बस। धनुष को लगा जैसे उसके शरीर में आग लग गई हो। उसके शरीर के भीतर का सारा रक्त सिर से पाव तक गर्म उबल रहा था जबकि एक अदृश्य शक्ति उसके आंतरिक अंगों को धोकर बुझा रही थी। उसकी त्वचा की परत में ऊर्जा और अधिक सघन हो गई और पतली होने के बावजूद उसकी कठोरता और मज़बूत हो गई। अपनी आध्यात्मिक समझ के साथ धनुष ने तब अपने शरीर की आंतरिक स्थिति की जाँच की। क्यूई की वजह से उनका शरीर पागलपन से भरपूर परिवर्तन के बीच में था। उसके आंतरिक अंग लगातार बुझ रहे थे और कायाकल्प हो रहे थे और अधिक शक्तिशाली हो रहे थे। उसकी कंडरा और हड्डियाँ अधिक दृढ़ और ठोस हो गईं, जबकि उसके शरीर की सभी मांसपेशियाँ लगातार टूटने लगीं। प्रत्येक कोशिका दो में विभाजित हो जाती है और फिर चार में विभाजित हो जाती है। कमज़ोर कोशिकाओं को उसके शरीर से बेरहमी से बाहर निकाल दिया गया, जबकि मज़बूत बनी रहीं। यहाँ तक कि मांसपेशियों की परत में कोशिकाओं की संख्या बढ़ने से कोशिका विभाजन शुरू हो गया। प्रत्येक कोशिका मज़बूत होती गई और उसकी प्रत्येक परत पहले से अधिक मोटी होती गई। सेल की परतों की संख्या केवल आधे घंटे में दोगुनी हो गई थी। यद्यपि धनुष के बाहरी रूप को देखकर उसके शरीर में कोई परिवर्तन नहीं हुआ था, लेकिन उसके शरीर की तीव्रता और शक्ति कई गुना बढ़ गई थी। कोई उसे गोली मार दे तो शायद वह उसकी चमड़ी को भेद न सके और ज़्यादा से ज़्यादा उस पर निशान ही छोड़ सके। हाँ हाँ हाँ। धनुष ने जैसे ही आँखें खोली, उसके मुँह से एक बेफिक्र हँसी निकल गई।
जैसे ही उसका शरीर उछला, वह पहले से ही एक पल में समुद्र की सतह पर कदम रख रहा था। समुद्र का मंथन, दोहन और छिड़काव। धनुष ने कुछ मिनटों के लिए खुद को एक सफलता की खुशी की भावना में शामिल कर लिया, क्योंकि वह फिर से गीला और नम आत्मा वसंत में लौट आया। उन्होंने पाया कि साधना करते समय आध्यात्मिक वसंत के भीतर आध्यात्मिक शक्ति उनके शरीर में लगातार खींची जाएगी। इसके अलावा आध्यात्मिक बल के निष्कर्षण के कारण स्टार बल की उनकी अवशोषण गति पहले की तुलना में तेज थी। महल वापस लौटते समय धनुष के मन में अभी भी खुशी भरी हुई थी। आखिरकार वह लंबे समय से त्वचा को मजबूत बनाने के चरण में अटका हुआ था और आखिरकार अब सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई की मदद से उसे सफलता मिली। उसकी ताकत कई गुना बढ़ गई क्योंकि उसकी समग्र ताकत कम से कम पहले की तुलना में दोगुनी शक्तिशाली हो गई। इससे पहले जब वह पहली बार विवियन से मिले तो उन्हें लगा कि वह उनके विरोधी नहीं है। आखिरकार उसके पास एक असामान्य भयानक आभा थी। लेकिन अब भले ही विवियनी एक विशेषज्ञ मार्शल कलाकार थी, फिर भी उसके पास उससे लड़ने का आत्मविश्वास था। हो सकता है कि वह उसे हरा न पाए, लेकिन फिर भी अगर वह कीमत चुकाए तो वह उसे घायल कर सकता है। अगर मैं हर दिन इस सर्वोच्च सम्राट पर्पल क्यूई को आत्मसात करने में सक्षम होता तो क्या मैं शायद मांस को मजबूत करने के चरण के चरम स्तर तक आगे नहीं बढ़ पाता? धनुष ने तब जाने से पहले हर दिन इस जगह पर खेती करने का मन बना लिया, मांस मजबूत करने के चरण के चरम स्तर पर शुरुआती सफलता हासिल करने का प्रयास किया। तीन दिन बाद जैसे ही धनुष ने नौ ड्रैगन द्वीप के पुनर्निर्माण के लिए रेखाचित्र तैयार करना समाप्त किया, दक्षिणी बर्ड द्वीप के निवासियों को वापस ले जाने वाला क्रूज लाइनर वापस लौट आया। अवन, मेरे साथ सायपन चलो। नौ ड्रैगन द्वीप के पुनर्निर्माण के लिए हमें टॉम रेगी की मदद की आवश्यकता हो सकती है, धनुष ने पुनर्निर्माण ड्राइंग लेते समय गहरी आवाज में कहा। हम उस पर भरोसा कर सकते हैं, बॉस। अगर उसने गड़बड़ करने की हिम्मत की तो मैं उसे खुद ठीक कर दूंगा, मो अवेन ने सिर हिलाते हुए कहा। धनुष मुस्कुराया, चलो चलें, बाकी आप यहीं रहेंगे। मैंने साइपन में एक निर्माण दल की तलाश करने की योजना बनाई, लेकिन अब मैंने अपना विचार बदल दिया। मैंने अपने एक दोस्त को फोन किया जो मुख्य भूमि में रियल एस्टेट व्यवसाय में है और वह अपनी निर्माण टीम को यहां लाने के लिए तैयार हो गया है। मुझे उम्मीद है कि नौ ड्रैगन द्वीप का पुनर्निर्माण सुचारू रूप से किया जा सकता है। दो दिन बाद क्रूज लाइनर ने साइपन बंदरगाह पर डॉक किया। चालक दल को डॉकिंग प्रक्रियाएं सौंपने के बाद वह और मो अवेन फिर लाओ बे रिजॉर्ट के लिए रवाना हुए। अरे, मैं यहाँ हूँ। मैं सीव्यू विला हश सत्रह में हूँ। समझ गया। लॉन्ग झेंगयू से संपर्क करने के बाद धनुष तुरंत सीव्यू विला हश सत्रह गए। धनुष ने लॉन्ग झेंगयू को देखकर उसे जोर से गले लगाया और फिर गहरी आवाज में कहा, चलिए मैं आपका परिचय कराता हूँ। वह मो अवेन है, मेरा आदमी। एवेन, यह लॉन्ग झेंगयू है, मेरे दोस्त। दोनों लोगों ने हाथ मिलाया और मो अवेन ने तुरंत कहा, बॉस, टॉम अपने रास्ते पर है। उसे जल्द ही यहां होना चाहिए। फिर मैं उसका इंतजार करूंगा। वैसे भी तुम बाहर उसका इंतजार करती हो, झेंग्यू और मुझे कुछ चर्चा करने की जरूरत है।
ठीक है। इसके तुरंत बाद धनुष और लॉन्ग झेंगयू अंदर चले गए। बैठने के बाद धनुष ने सीधे कहा, टॉम रेगी मो अवेन का दोस्त है, एक उग्र और अनुभवी चरित्र है जो जीवन और मृत्यु की परिस्थितियों से गुजरा है। वह इस लाओबे रिजॉर्ट के बहुसंख्यक शेयरधारक भी हैं और थोड़े का साइपन में बड़ा प्रभाव है। वह मेरे द्वारा खरीदे गए द्वीप के पुनर्निर्माण में मदद कर सकता है। अपनी आँखें सिकोड़ते हुए लॉन्ग झेंगयू ने कहा, मैं उसे कुछ शेयर खरीदने दे सकता हूँ। मुझे पता है कि तुम पैसे कमाओगे, लेकिन मैं संघर्ष कर रहा हूँ और इसमें कमी है। नौ ड्रैगन द्वीप का पुनर्निर्माण एक बड़ी परियोजना है और मुझे इस पर एक बड़ी राशि का निवेश करना है। एक पल के लिए झिझकने के बाद लॉन्ग झेंगयू ने फिर गंभीरता से पूछा, धनुष, हम फिर भी भाई हैं, लेकिन मैं अभी भी जानना चाहता हूँ कि आपने नाइन ड्रैगन्स द्वीप के पुनर्निर्माण के लिए किस तरह की अवधारणा तैयार की है। धनुष ने लांग झेंगयू को पुनर्निर्माण डिजाइन योजना सौंपी और कहा, नाइन ड्रैगन्स द्वीप में पहले से ही कुछ इमारतें हैं, लेकिन मुझे क्षेत्र का विस्तार करने और अधिक इमारतों का निर्माण करने की आवश्यकता है, जिसकी बहुत सारी विशेष आवश्यकताएँ हैं। देख लो, मिल जाएगा। पुनर्निर्माण डिजाइन योजना को खोलते हुए लांग झेंगयू ने कुछ मिनट बिताए और यह देखा कि उसकी आँखों में झटके के रूप में विस्फोट हो गया। काफी देर बाद उसने धनुष की ओर देखा, फिर भी उसके भाव से आघात नहीं हुआ। मैं कुछ जानना चाहता हूँ, आप इस परियोजना में इतना पैसा क्यों खर्च कर रहे हैं? यह स्थान बाद में मेरा डोमेन बनने वाला है। एक डोमेन जो वास्तव में मेरा है, जहाँ मैं सर्वोच्च अस्तित्व हूँ। धनुष हंसे। लॉन्ग झेंगयू ने जबरदस्ती मुस्कुराते हुए कहा, कहो भाई धनुष, तुम एक राज्य पाना चाहते हो? ए। धनुष ने हँसते हुए कहा, एक गोज देश बनाओ। वाह, यह सिर्फ दर्जनों वर्ग किलोमीटर है। लॉन्ग झेंगयू ने पूछा, धनुष, मुझे पता है कि तुम्हारे पास बहुत पैसा है, हालाँकि मुझे नहीं पता कि कितना है, लेकिन आपके पास पर्याप्त नहीं है, है ना? साथ ही यह परियोजना बहुत बड़ी है, इसलिए आपको शुरुआती अवधि के लिए कितना निवेश करने की आवश्यकता है। सबसे पहले हम एक भाई होने के नाते अलग हैं, व्यवसाय अभी भी व्यवसाय है। निर्माण परियोजना में केवल न्यूनतम कमाई लेकर मैं आपके लिए सबसे अच्छा कर सकता हूं, लेकिन मैं अग्रिम भुगतान के लिए धन उपलब्ध नहीं करा सकता। आप पहले से ही जानते हैं कि मेरे लंबे परिवार ने संयुक्त सहयोग परियोजना में अपना लगभग सारा पैसा खर्च कर दिया है। एक उंगली बाहर निकालते हुए धनुष ने हल्के से कहा, मैं तुम्हें प्रबंधन के लिए 10 बिलियन अग्रिम रूप से दूंगा। पैसे खत्म होने पर मुझसे फिर से संपर्क करें। अचंभित लोंग झेंगयू ने आश्चर्य से पूछा, तुम्हें इतना पैसा कहाँ से मिला? हांगकांग में मुझे कुछ परेशानी का सामना करना पड़ा, लेकिन मुझे एक अप्रत्याशित भाग्य भी मिला। हालांकि मैं आपको विवरण नहीं बताऊंगा। संक्षेप में मैं आपको किसी भी समय धन हस्तांतरित कर सकता हूं, लेकिन आपको परियोजना की गुणवत्ता की गारंटी देनी होगी, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा। जरूर, लॉन्ग झेंगयू ने गंभीरता से कहा। मेरे पास रहने और नाइन ड्रैगन्स द्वीप के पुनर्निर्माण का निरीक्षण करने के लिए अधिक समय नहीं होगा, इसलिए यदि आपके पास भी अधिक समय नहीं है तो अपने सबसे भरोसेमंद आदमी को पतवार लेने और वहां रहने के लिए भेजना सबसे अच्छा है।
इसके अलावा आपको परेशानी के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेरे कुछ आदमी वहां सुरक्षा के लिए जिम्मेदार होंगे, धनुष ने सिर हिलाते हुए कहा। समझ गया, लॉन्ग झेंगयू ने सिर हिलाया। क्षण भर बाद टॉम रेगी और मो अवेन पहुंचे। मुझे यह जानकर बहुत खुशी हुई कि आप वापस आ गए, मिस्टर टैंग। वैसे यह दोस्त है। टॉम रेगी ने धनुष के साथ गर्मजोशी से हाथ मिलाया और फिर लॉन्ग झेंगयू की ओर देखने लगे। धनुष ने परिचय दिया, वह मेरे देश का दोस्त है। मैंने विशेष रूप से उन्हें एक निश्चित परियोजना के लिए व्यावसायिक सहयोग पर चर्चा करने के लिए यहाँ बुलाया था। ठीक इसी वजह से मैंने आपको आने के लिए आमंत्रित किया, क्योंकि मैं आपसे यह पूछने जा रहा हूं कि क्या आप मुझसे कुछ पैसे कमाने में रुचि रखते हैं। अब से टॉम रेगी के चेहरे पर एक अजीब सा भाव प्रकट हुआ। धनुष ने मामले को समझाया और फिर अंत में कहा, आप यहाँ साइपन में एक स्थानीय अत्याचारी हैं। आप लॉन्ग झेंगयू की तुलना में चीजों को अधिक आसानी से संभाल सकते हैं। इसलिए यदि आप इसमें हमारे साथ शामिल होना चाहते हैं तो आपको अभी निर्णय लेना होगा। टॉम रेगी की आंखों में झटका लगा जब उन्होंने पूछताछ की, लेकिन क्या आप वास्तव में 20 अरब से अधिक धन के साथ आ सकते हैं, मिस्टर टैंग? 20 बिलियन बहुत बड़ी रकम हो सकती है, लेकिन यह मेरे लिए कोई समस्या नहीं है। मुझे जो परवाह है वह काम की प्रगति और गुणवत्ता है। जब तक आप में क्षमता है, मुझे पैसे मिल सकते हैं, धनुष ने मुस्कराते हुए कहा। यह सब ठीक है, टॉम रेगी ने जोर से सिर हिलाया। वैसे भी मुझे इस लाभदायक परियोजना में दिलचस्पी है। और तो और मैं आप जैसे बिग बॉस मिस्टर टैंग के साथ व्यापार कर रहा हूं। वैसे भी मिस्टर लॉन्ग, चूंकि यह मिस्टर टैंग की परियोजना है, क्या आपके मन में सहयोग के लिए कोई विचार है? झेंगयू ने कहा, कमाई के मुद्दों के बारे में चलो बाद में एक अलग बातचीत करते हैं। ठीक है, टॉम रेगी ने सिर हिलाया और हंसे। धनुष ने कहा, मैं आप दोनों के बीच के मुद्दों के बारे में नहीं जानना चाहता, इसलिए आप इस पर आपस में चर्चा कर सकते हैं। संक्षेप में, आपको केवल परियोजना की गुणवत्ता और मेरे लिए इसकी प्रगति को संभालने की जरूरत है। वैसे क्या तुम दोनों मेरे द्वारा खरीदे गए द्वीप को देखना चाहते हो? निश्चित रूप से। इसके अलावा हम अभी तक द्वीप पर वर्तमान स्थिति के बारे में नहीं जानते हैं, इसलिए हम फील्ड वर्क सर्वेक्षण पूरा करने के बाद विशिष्ट और ठोस निर्माण परियोजना की व्यवस्था कर सकते हैं, लांग झेंगयू ने कहा। अभी के बारे में कैसे? इस मामले में देरी नहीं होनी चाहिए, है ना? धनुष ने मुस्कुराते हुए पूछा। लॉन्ग झेंगयू ने टॉम रेगी को देखा। उत्तरार्ध को अभिव्यक्ति का वर्णन करना मुश्किल था क्योंकि उन्होंने कहा, क्या आप थोड़ी देर प्रतीक्षा करेंगे, मिस्टर टैंग? मेरे पास कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं जिनसे मुझे अभी निपटना है। मुझे आधा दिन दो। अपने मामलों को निपटाने के बाद हम कल सुबह जल्दी निकल जाएंगे। क्या यह आपके साथ ठीक है? तो ठीक है, मैं आज यहां आराम करूंगा, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा। टॉम रेगी ने तुरंत कहा, मैं अभी रहने की व्यवस्था करूंगा। धनुष ने अपना हाथ हिलाते हुए कहा, मैं यहीं रहूंगा। लॉन्ग झेंगयू वैसे भी हम में से एक है, सभ्यता की कोई जरूरत नहीं है। आप स्वयं व्यस्त हो सकते हैं।
अपना काम पूरा करने के बाद चलो रात का खाना खाते हैं। यदि ऐसा है, मैं पहले अपनी छुट्टी लूँगा। टॉम रेगी के जाने के साथ लॉन्ग झेंगयू ने अपनी आँखें नीची कर लीं और कहा, यह टॉम रेगी बुरा नहीं है, धनुष। मुझे एक सीधा सादा आदमी लगता है। यदि उसके पास साहस और संकल्प नहीं है तो वह एक बड़ा व्यवसाय कैसे कर सकता है? टॉम रेगी की एक असामान्य पहचान है और वह बहुत उग्र व्यक्ति हुआ करते थे। उसका दिमाग और निर्णय लेने की क्षमता अच्छी है, इसलिए साथ मिलें और उसके साथ जो भी आपके मन में हो उसके बारे में खुलकर बात करें, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा। आराम करना। इसके अलावा सहयोग में सबसे महत्वपूर्ण चीज ईमानदारी और विश्वास है, जिसकी मैं खुद पुष्टि कर सकता हूँ। बहरहाल, क्या आपने बीजिंग छोड़ने के बाद से अपने परिवार से संपर्क किया है? मैंने ओयांग लुलु से सुना कि आपकी मौसी आपको ढूंढ रही थी, लेकिन वह आपसे संपर्क नहीं कर सकी। लॉन्ग झेंगयू हंसा। पैतृक चाची। तांग मिन का चेहरा धनुष के दिमाग में दिखाई दिया और फिर उसने अपना सिर हिलाया और कहा, मैंने किसी से संपर्क नहीं किया है। मेरे विदेश आने के बाद कई महत्वपूर्ण लोगों से संपर्क करने के अलावा मैंने बहुत अधिक लोगों को कॉल नहीं किया है। लेकिन उसने मुझसे किस लिए संपर्क किया? पता नहीं, लॉन्ग झेंगयू ने अपना सिर हिलाया। कॉल करें और ओयांग लुलु से पूछें कि क्या आप इसके बारे में जानना चाहते हैं या आप उसे सीधे कॉल कर सकते हैं। धनुष एक पल के लिए चुप हो गया और उसने सिर हिलाया, मैं उससे बाद में संपर्क करूँगा। चल दर, मैं तुम्हें एक थाई मसाज के लिए ले चलता हूँ। इस जगह का एक अच्छा है। यह सही है, मैंने यहाँ एक बहुत जोरदार और वीर भावना के साथ साथ उदार और वफादार व्यक्ति से भी मुलाकात की। डब्ल्यू एच ओ लॉन्ग झेंगयू से पूछा। मुझे नहीं पता कि वह क्या करता है क्योंकि मैंने उससे नहीं पूछा, धनुष ने अपना सिर हिलाया और कहा, लेकिन उसे बिग बॉस होना चाहिए। हालाँकि वह अपने आप को ओल्ड फैटी ली कहता था, तो मैं भी उसे वैसे ही बुलाता था। ओल्ड फैटी ली लॉन्ग झेंगयू के चेहरे पर हैरानी छा गई। क्या आप कह रहे हैं कि वह पूर्वोत्तर स्टील मैग्नेट है, ली लाओशान? धनुष ने मुस्कराते हुए कहा, हाँ, ऐसा लगता है कि उन्हें ली लाओशान कहा जाता है। अपना अंगूठा ऊपर उठाते हुए लॉन्ग झेंगयू ने आह भरते हुए कहा, लानत है, मुझे वास्तव में उम्मीद नहीं थी कि तुम यहाँ ली लाओशान से मिलोगे और जान पहचान पाओगे। वह लड़का एक भयानक आदमी है, देश में बदनाम और घमंडी है। जब तक आप उसे अपने कौशल से मोहित नहीं कर सकते, अन्यथा वह सामान्य रूप से आपकी उपेक्षा करता। यह आश्चर्यचकित होकर धनुष ने आश्चर्य से कहा, मतलब वह पागल है?